सो वेलकम गाइस, आज से हम लोग uscpa को स्टार्ट कर रहे हैं। So this is the day one of USCPA FAR subject. तो देखिए 2023 का फरवरी मंथ और आज है fourteen of February. So it's a big day for all of you, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रोफेशन uscpa अगर हम बात करें तो basically it's a chartered accountancy profession of America. तो आप जब इतने बड़े प्रोफेशन को ऑलमोस्ट ज्वाइन, सभी ने ज्वाइन कर ही लिया है, तो आज हम बहुत सारा डिस्कशन भी करेंगे, क्लासेस को भी डिस्कस करेंगे, कि स्टडी प्लान के पॉइंट ऑफ व्यू से भी डिस्कस करेंगे कि आपको किस तरीके से अपनी पूरी स्टडी को प्लान करना चाहिए। तो स्टार्टिंग के 10 मिनट्स में आप सभी से लूंगा, क्योंकि इट्स अ फर्स्ट डे, तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि सीपीए को पहली बार पढ़ने जा रहे हैं, तो एक आइडिया भी आपको लगना चाहिए। फिर आप चैट बॉक्स में अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं और एंड में हम एक क्यू एंड ए सेशन भी रखेंगे अगर आपके कोई कंसर्न है। इसीलिए मैंने इस बैच का टाइम बिल्कुल ऐसे समय पर रखा है कि ऑफिस टाइमिंग के बाद अगर हमें थोड़ा सा सेशन को एक्सटेंड भी करना हो तो डेफिनेटली आपको, अ, हेल्प मिलेगी इससे। तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ ओरिएंटेशन को हम डिस्कस करेंगे कि इस प्रोफेशन को अगर आप पास करना चाह रहे हैं तो आप में क्या-क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, किस तरीके से आप इस ह्यूज प्रोफेशन को फर्स्ट अटेम्प्ट में पास कर सकते हैं। तो आज फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी है, बहुत सारे कैंडिडेट के लिए बैचलर हों या अगर मैरिड भी हैं तो सेलिब्रेशन का डे होता है, but it's a working day for me. तो हर साल 2000, मतलब ये 2016 से ऑनवर्ड्स फोर्टीन फरवरी को मेरी एक हमेशा नई क्लास होती है और इस बार uscpa की क्लास स्टार्ट होने जा रही है। तो देखिए, जब आप uscpa को स्टार्ट करने जा रहे हैं तो आपको डे वन से ये पता होना चाहिए कि ये कोई नॉर्मल प्रोफेशन नहीं है। मतलब आपको हार्डवर्क, काफी अच्छे लेवल का हार्डवर्क करना पड़ेगा। तो सर हमारी प्रोसेस क्या होनी चाहिए, किस तरीके से हम पूरी स्टडी करेंगे, उसको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो एक मेथोडोलॉजी मैंने यहाँ पे मेंशन की है कि अगर आपको सीपीए को पास करना है, देखिए बहुत सारे कैंडिडेट एडमिशन ले लेते हैं कि हमने सर सीपीए, हमने बहुत सारी एडवर्टीजमेंट देखी, हमारे फ्रेंड सर्कल में बहुत सारे लोग सीपीए कर रहे थे, तो हमने भी सोचा चलो एक बार हम भी हमारे लक को आजमा लें। बट ये एक प्रोफेशनल एग्जाम है, तो यहां पर केवल लक से काम नहीं होगा, हार्डवर्क के साथ में एक सही डायरेक्शन और रेगुलरिटी बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो ये जो मेथोडोलॉजी मैंने लिखी है, सबसे पहले है लेक्चर। जो भी आपको लेक्चर प्रोवाइड किए जाएं, हो सकता है कि आप लाइव क्लास में आना कंफर्टेबल ना हो, बिकॉज आपके वर्क कमिटमेंट्स हो सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट मुझसे कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, यूएसए से पढ़ते हैं, तो ऑलमोस्ट 70% कैंडिडेट लाइव क्लासेस में नहीं आते हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस में आते हैं। बहुत सारे बिग फोर के कैंडिडेट्स जो कि यूएस शिफ्ट में काम कर रहे हैं, तो उनके लिए भी टाइम मैनेजमेंट समटाइम डिफिकल्ट हो जाता है। तो ये क्लास बिल्कुल लाइव क्लास चलने वाली है, पूरी एंड तक जाएगी। लेकिन अगर आप लाइव क्लास नहीं भी आ पाते हैं तो आपको पूरी रिकॉर्डेड क्लासेस इस पर्टिकुलर लाइव बैच की मिलेगी, और पीछे की रिकॉर्डिंग ऑलरेडी है, उसको भी आप क्या कर सकते हैं, कैरी ऑन कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात होती है सर लेक्चर। जो भी लेक्चर मैंने आपको डिलीवर की है वो तो आपने 100% देखना ही देखना है। बहुत सारे कैंडिडेट एक बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं कि सीधे लेक्चर को कर देखने के बाद विदाउट रीडिंग ऑफ बुक्स, मतलब अगर मेरी पहली स्टेप है लेक्चर, उसके बाद मैंने रीडिंग ऑफ बुक्स लिखा है। अब reading of books in the sense हम आपको दो प्रकार के स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करने वाले हैं। पहला आपको gleim का स्टडी मटेरियल मिलेगा, because we are the knowledge partner of Gleim review providers. तो आपको एक gleim की बुक्स मिलेगी, चाहे फिर वो डिजिटल हो या फिजिकल हो। तो आपको हर लेक्चर के बाद एक रीडिंग डेफिनेटली करना चाहिए gleim की बुक्स की। तो कैंडिडेट क्या करते हैं, लेक्चर को पढ़ा और सीधे जंप कर जाते हैं एमसीक्यू पे। तो इसलिए मैंने तीसरी स्टेप में मेंशन किया multiple choice question. Sir lecture को प्रॉपरली वॉच करने के बाद, gleim स्टडी मटेरियल को पढ़ने के बाद, और मैं भी आपको नोट्स प्रोवाइड करने वाला हूं। देखिए बहुत सारे रिव्यू प्रोवाइडर्स होते हैं, becker है, wiley है, gleim है, surgent है, और भी हो सकते हैं, मुझे नाम जो टिप्स पे याद हैं। लेकिन सबको मैंने रीड किया हुआ और सबसे पढ़ाया हुआ है कभी ना कभी। किसी टाइम becker से पढ़ाया है, कुछ समय wiley को प्रेफर करते थे, फिर gleim पे इसलिए आए क्योंकि gleim का मटेरियल बहुत ज्यादा ऑथेंटिक लगा और रिजल्ट बहुत अच्छा आता है उससे। लेकिन सभी रिव्यू प्रोवाइडर्स की एक लिमिटेशंस है, because they all are review providers. तो रिव्यू का मतलब होता है कि आपने ऑलरेडी बहुत सारी चीजें पढ़ी हुई हो, आपको बहुत कुछ पहले से आता हो, और उस नॉलेज को आपने केवल अपग्रेड करना है। रिव्यू मतलब रिवीजन काइंड ऑफ। लेकिन सीपीए अगर इंडियन कैंडिडेट को पास करना है तो रिव्यू से काम नहीं होगा। इसीलिए 2023 ऑनवर्ड्स मैं अपने नोट्स भी प्रोवाइड करने जा रहा हूं आप लोगों को। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको नोट्स मिलेंगे और वो आपको किस तरीके से हेल्प मिलेंगे। दूसरी बात, I am not going to take any master class और ओरिएंटेशन सेशन ओनली कि आपको केवल एक क्लास प्रोवाइड कर दी। जब मेरी लाइव क्लास स्टार्ट हो गई तो वो पूरी एंड तक जाएगी, चाहे आप लाइव आए या ना आए, ये पूरी क्लास लाइव एंड तक जाने वाली है।
तो हम कोई मास्टर क्लासेस नहीं लेने वाले, मैं ही आपको चारों सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूं। तो उसके बाद आपने मेरे नोट्स को पढ़ने के बाद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को करना है। तो सर पहली बात लेक्चर, रीडिंग ऑफ बुक्स, उसके बाद एमसीक्यू। और हर कैंडिडेट से मेरी रिक्वेस्ट है, ये मैंने यहां पर अगर स्क्रीन पे आपको देखने को मिल रहा होगा 80% स्कोर, अगर आप हर यूनिट में 80% स्कोर करते हैं, मैं आपको स्टैम्प पेपर पर लिख कर दे सकता हूं, स्टैम्प पेपर पर लिख के दे सकता हूं, gleim के मटेरियल में अगर आपका 80 स्कोर आ रहा है, आपका एग्जाम में 90 आएगा। और अगर 80 नहीं आ रहा है तो यह भी श्योर है कि आपके चांसेस कम है। तो पहला अश्योरेंस आपको क्लास में यह देना होगा कि सर हर यूनिट को पढ़ने के बाद हम तभी सिमुलेशंस की ओर मूव ऑन करेंगे जब हमारा हर यूनिट के अंदर 80% स्कोर आएगा। अगर ये सारी प्रोसेस को आपने फॉलो किया, सीपीए उतना डिफिकल्ट नहीं है, it is difficult to make easy. मेरी लैंग्वेज में अगर बोले तो ये मुश्किल नहीं है, इसको आसान बनाना मुश्किल है। तो ये सारी अप्रोच हमारी रहने वाली है। उसके बाद because CPA is a MCQ based examination, multiple choice question based examination, तो सबको लगता है केवल नंबर क्रंचिंग ही इंपॉर्टेंट है कि हमें कैलकुलेशन करना है। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि यहां पर अगर मैं आज फार सब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में आपसे बात कर रहा हूं, एफएआर सब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में, तो एफएआर सब्जेक्ट में 20% थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा what kind of theory based questions आते हैं और आपको थ्योरी बेस्ड में इस पर्टिकुलर बैच में किस तरीके से हेल्प मिलने वाली है। समटाइम 20 से ज्यादा भी आ सकते हैं, मतलब एवरेज निकाला है मैंने। एक स्टूडेंट से मैंने पर्सनल फीडबैक लिया था, सर बोले मेरे एग्जाम में 50% थ्योरी आ गई थी, किसी में 20 आ जाती है, 30 आ जाती है, 40 आ जाती है, लेकिन मिनिमम लोअर साइड में अगर 20% थ्योरी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अब थ्योरी क्वेश्चन कैसे हो सकते हैं? लाइक डेफिनेशन में उन्होंने आपको दे दिया, क्वेश्चंस में ऑप्शन दे दिए current assets, current liabilities, treasury stock का ट्रीटमेंट, जैसे उन्होंने पूछ लिया treasury stock will be subtract from the equity और not, treasury stock is a part of retained earning और not, these kind of theory question they will ask. तो आपको थ्योरी को भी बहुत इक्वल वेटेज देना होगा। अब ओवर द पीरियड इतने सारे स्टूडेंट्स को पढ़ाने के बाद एक पर्सनल ऑब्जर्वेशन, हर स्टूडेंट से मैं जनरली पर्सनली, अगर आपने मेंटोरशिप बैच में एडमिशन लिया हुआ है तो एक ना एक बार मेरी हर बार आपसे आपका एक स्टडी प्लान के रिस्पेक्ट में डिस्कशन हुआ होगा कि आप इस स्टडी को प्लान को फॉलो कीजिए, बिकॉज बहुत सारे नए कैंडिडेट्स हैं। तो जब मेरी आपके साथ पर्सनल मीटिंग भी होती है तो मैं हमेशा एक स्टडी प्लान बनाता हूं और बहुत सारे कैंडिडेट जब उन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और जब वो डाउट पूछते तो सबसे ज्यादा उनको एक प्रॉब्लम आती है लॉन्ग न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को सॉल्व करना। अगर आपने ये आर्ट सीख लिया, how to solve long numerical question, आपके एग्जाम में स्कोर बढ़ने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। तो लॉन्ग न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को कैसे करेंगे वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। सर शॉर्ट न्यूमेरिकल क्वेश्चंस के लिए भी एक अप्रोच अलग होती है, तो एमसीक्यू की अप्रोच में आपको जब साइमल्टेनियसली बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करवाऊंगा तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से हमें एमसीक्यू करना है। तो ये एक हमारी अप्रोच होने वाली है। उसके बाद ये पैरा मेरा सबसे फेवरेट है, परफॉर्मेंस रिपोर्ट। अभी मैं आपको gleim के सॉफ्टवेयर में परफॉर्मेंस रिपोर्ट के बारे में, क्योंकि बहुत सारे नए स्टूडेंट हैं, अगर आपकी परफॉर्मेंस रिपोर्ट gleim सॉफ्टवेयर में 80% बोल रही है इन ऑल यूनिट्स, और उन सारी यूनिट में 80% परफॉर्मेंस को अचीव करने के बाद, including simulations, not only in multiple choice question, I am talking about simulations also, आपको दुनिया की कोई भी ताकत सीपीए बनने से नहीं रोक सकती। उसका रीजन, ये ह्यूमन की एग्जाम, ह्यूमन एरर के चांसेस यहां पे जीरो हैं। सर ह्यूमन एरर के चांसेस जीरो क्यों बेटा? एग्जाम कंप्यूटर बेस्ड है, सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं, अगर 50% पोर्शन मल्टीपल है और सिमुलेशंस भी कंप्यूटर पे ही होना है तो लिखना कुछ है नहीं, multiple choice question based examination है तो ह्यूमन एरर नहीं होगा, सब्जेक्टिव डिसीजन नहीं हो सकते। इसीलिए अगर आप में टैलेंट है तो आप पास होंगे, या लक का कोई गेम नहीं है। जैसे बहुत सारे हैं ना मेरे इंडियन चार्टर्ड अकाउंटेंट स्टूडेंट्स हैं, या सीए फाइनल के हैं, या सीए इंटर के स्टूडेंट, वो जब अपनी आईसीएआई की एग्जाम देते थे तो वो एक मार्क्स से दो मार्क्स से फेल हो जाते थे just because of change of opinion. या ऐसा कुछ नहीं होने वाला। आपका लक आपको घर छोड़ के आना है, मेरिट बेसिस पे, स्किल बेसिस पे ये एग्जाम है। स्किल के साथ में डेटा एनालिटिक्स, आपकी परफॉर्मेंस रिपोर्ट सॉफ्टवेयर में बताएगी कि आपने 80-85 स्कोर सभी यूनिट में किया है। आप विदाउट एनी फियर मुझसे परमिशन लेके, मुझसे पूछ के कि sir now I am going to book the exam, मैं आपको बोलूंगा और आप एग्जाम देंगे और डेफिनेटली आप पास भी होंगे, और पास होने के बाद मैं आपका इंटरव्यू भी करूंगा। ये सब कुछ होता है मेरे साथ में। और कई स्टूडेंट को मैं पहले ही बोल देता हूं बेटा आप पास होने वाले हो, इस डे को अपन एग्जाम दे देना और आपके साथ में हम एक जूम मीटिंग कर लेंगे। तो मुझे इतना एक्सपीरियंस है इस फील्ड का। तो आप परफॉर्मेंस रिपोर्ट को भी हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे, लेकिन आप इस पहले ओरिएंटेशन वीडियो को डेफिनेटली 2-3 बार जरूर देखना। और जब भी आपकी परफॉर्मेंस रिपोर्ट लेस देन 80% है, आस्क फ्रॉम योरसेल्फ कि now you are not ready to become CPA. और मैं ये बात इसीलिए भी कह रहा हूं एक पेपर की कॉस्ट आपको पता है uscpa की कितनी है? इंडियन रुपीस में अगर मैं बात करूं, इंडियन रुपीस में अप्रोक्सीमेटली 55,000, पचपन हजार रुपए। तो 55,000 अगर आपने एक बार स्पेंड कर दिए और अगर आपने अंडर प्रिपेयर होके एग्जाम दे दी, अंडर प्रिपेयर होकर, तो दूसरी बार क्या होगा पता है आपके साथ में? आपके मन में सेल्फ डाउट अराइज हो जाएगा। और जब सेल्फ डाउट अराइज होता है ना तो इंसान ओवर कॉन्शियस हो जाता है, तो उससे गलतियों के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जब कभी भी आपको एग्जाम देना हो, मेरा मेल आईडी आपके पास परमानेंटली है, आप मुझसे मीटिंग की रिक्वेस्ट कीजिए। बहुत सारे मेरे स्टूडेंट हैं, इवन कई स्टूडेंट का तो मैं जूम पे उनको बोलता हूं कि यार ये डेट पर आप एनटीएस फाइल कर दो। मतलब एनटीएस आने के बाद आपको प्रोमेट्रिक सेंटर पे एक अकाउंट बनाना होता है, वो पूरा गाइड हमको आपको हमारी टीम करेगी। मतलब सबसे पहली प्रोसेस होती है सीपीए का इवेल्युएशन। आपका इवेल्युएशन होगा, बहुत सारे स्टेट्स होते हैं, वहां से आपका इवेल्युएशन आ जाएगा। इवेल्युएशन आपको स्टार्ट कर लेना चाहिए। दूसरी बात, उसके बाद आपकी क्लासेस चल रही हैं, आपको फिर एग्जाम बुक करने के लिए नोटिस टू शेड्यूल फाइल करना होता है, तो उसके लिए आपको फीस पे करनी पड़ती है आफ्टर इवेल्युएशन। तो फिर क्या होता है कि जब आप इवेल्युएशन करवाते हैं तो आपके पास इवेल्युएशन के बाद जैसे ही आपने नोटिस टू शेड्यूल फाइल किया, 6 मंथ का टाइम होता है, उस 6 मंथ में आपको एग्जाम देनी है। तो मैं जनरली प्रोमेट्रिक सेंटर पे स्टूडेंट से खुद बोलता हूं कि यार ये वाला डे चूज करो और ऐसे ऐसे प्लानिंग होगी, तो वो नेक्स्ट प्लान, नेक्स्ट लेवल की प्लानिंग है, वो हम डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो अगर आप मुझसे पूछकर, सच बोल रहा हूं मैं आपको, बहुत सारे इंटरव्यूज आप देखिए, यूएस से एक हाउसवाइफ है, कीर्ति उनका नाम है, मुझसे परमिशन लेके एग्जाम दी पास। एलिजाबेथ हैं बिग फोर में, आज लंदन में काम कर रही हैं, उनका भी आप इंटरव्यू सुन लीजिए, मुझसे पूछ के एग्जाम दी पास। ईश नारंग मुझसे पूछ के पास। प्रभनीत, मतलब ऐसे बहुत सारे टिप्स पे मुझे एग्जाम्पल याद है। अभी थोड़े दिन पहले एक ऋषभ करके मेरे से हमेशा बात करके जिसने भी एग्जाम दी है वो फेल नहीं हुआ है। अगर आप मेरे अंडर में, मेरे सुपरविजन में अगर आप काम करेंगे तो डेफिनेटली आपका पास होना श्योर है, क्योंकि मैं आपको कभी भी बोलूंगा ही नहीं जब तक मैं उस सॉफ्टवेयर में निकली परफॉर्मेंस को और आपसे 2 मॉक सॉल्व करवाऊंगा। जब आप 2 मॉक को पास करेंगे then only I will say कि now you are ready to become a CPA और आपको फिर एग्जाम देनी है। लेकिन सीपीए एक लॉन्ग जर्नी है, बहुत सारे आप सोचेंगे 6 मंथ में बन जाएंगे, 8 मंथ में बन जाएंगे। यस, इट इज पॉसिबल। अगर आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, पहली बात, और आप अपनी स्टडी से भी टच में हैं और आप मतलब daily four to five hours consistently five hours पढ़ सकते कंसिस्टेंटली, तो आप सिक्स मंथ में भी पास हो सकते। मतलब फिर आपको पाँच घंटे, मतलब पाँच घंटे पढ़ना पड़ेगा और एग्जाम के एक महीने पहले एक महीने की लीव लेनी पड़ेगी। आप सिक्स मंथ में भी पास हो सकते हैं। सारे मेरे रिकॉर्डेड लेक्चर ऑलरेडी अवेलेबल हैं हमारे पोर्टल पे प्रीवियस बैचेस के, because ये नई बैच है तो इसमें नया शेड्यूल होगा। तो सर ये परफॉर्मेंस रिपोर्ट को आप बहुत अच्छे से देख लीजिए, अगर इसमें आप लैक कर रहे हैं आप सीपीए नहीं बन पाएँगे। और इस क्लास में बहुत सारे इंस्टीट्यूट से कई ऐसे स्टूडेंट हो जो हमसे पढ़ने आते हैं दूसरे इंस्टीट्यूट में, क्योंकि लाइव क्लासेस नहीं चलती, मास्टर क्लासेस चलती हैं वहां केवल। तो मैं आप लोगों से ये कहना चाहूंगा कि आपने मेरी क्लास को चूज किया है, आपके पास सॉफ्टवेयर दूसरा हो सकता है, किसी के पास becker होगा, किसी के पास wiley होगा। आपका सॉफ्टवेयर आपको उसमें भी वही क्वेश्चन है जो gleim में है, तो क्वेश्चन बैंक में कोई फर्क नहीं, लेकिन मेरे लेक्चर डेफिनेटली आपको हेल्प करेंगे। और मैं आपको ये श्योरिटी से कह सकता हूं कि जो हमारे इंस्टीट्यूट से पास नहीं हो सकता वो और कहीं ज्वाइन भी नहीं करेगा, because इतनी डिटेल स्टडी मैंने करानी है कि लॉन्ग जर्नी है। तो अब आपको ये कमिटमेंट करना है कि सर हमें सीपीए ज्वाइन नहीं किया सर हमने, हमें बनना है। तो आगे हम अगर डिस्कस करें, आज मैं आपके सामने पहला मॉड्यूल डिस्कस करने जा रहा हूं। बेसिकली ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहला मॉड्यूल जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, financial statement as per US GAAP, exam में इसका वेटेज 15 से 16% के आसपास है, लेकिन जितने भी चैप्टर आप सीपीए में पढ़ेंगे, जितने भी, उसमें इनकी टर्मिनोलॉजी डेफिनेटली यूज होने वाली है। अराउंड 20 यूनिट्स हैं, 20 चैप्टर्स हैं, हर चैप्टर में फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड कोई ना कोई टर्म आ ही जाएगी। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर। तो ऐसे स्टूडेंट जो ऑलरेडी रिकॉर्डिंग क्लासेस में फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देख चुके हैं, उनको भी इस बैच का फायदा मिलेगा। कुछ डिफरेंट हम यहां पे पढ़ेंगे, क्योंकि अगर लाइव क्लासेस ऑर्गेनाइज की जाती है तो कुछ ना कुछ तो डिफरेंट होगा ही। और हमेशा मैं जब भी कोई नई बैच स्टार्ट करता हूं तो एक कोट हमेशा मैं करता हूं। तो इस पर्टिकुलर बैच के लिए मैंने एक, मुझे लगता है सीपीए एक बहुत बड़ा डेजिग्नेशन है, तो आपको बहुत कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, एक कोट लिखा है मैंने, if you don't sacrifice for what you want, what you want become the sacrifice. इस बात को आप ध्यान रखिए कि सीपीए करने के लिए आपको बहुत कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, ये सच है।
आपको अपनी फैमिली से टाइम चुराना होगा, आपको अपनी वर्क लाइफ से भी समय लेना होगा। वर्क और स्टडी लाइफ का बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। 90% स्टूडेंट अगर सीपीए नहीं कर पाएंगे ना, तो उसका सबसे बड़ा रीजन होगा कि वो ओवर ऑक्यूपाइड होंगे अपनी कंपनी को लेकर, अपने जॉब को लेकर। ऑब्वियस सी बात है, आप सभी वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, तो अपनी डेली अपनी लाइफ को चलाने के लिए आपको वर्क करना कंपलसरी है। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, जिस कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं ना, वो कंपनी आपकी परमानेंट नहीं है। सीपीए बनने के बाद आपको इतनी अपॉर्चुनिटी मिलेंगी कि आप खुद चूज करेंगे कि किस कंपनी के साथ आपको काम करना है। ये मैं इसीलिए भी कह सकता हूं, बहुत सारे प्लेसमेंट होते हैं और बहुत सारे, मतलब इवन अभी रिसेंट बात है, एक स्टूडेंट को बिग फोर से ऑफर मिला था 30 लाख का, उसको 7 ईयर का एक्सपीरियंस है, उसने उसको भी जस्ट इसीलिए रिजेक्ट कर दिया, उसका एक पेपर बचा हुआ रेगुलेशन का और उसका लास्ट पेपर है I guess 28 फरवरी को लास्ट पेपर है। और मैं आज आपको बोल रहा हूं 3 या 4 मार्च को मैं उसका इंटरव्यू करूंगा, वो पास हो जाएगा, तीनों पेपर पास हो चुके हैं। उसने 30 लाख के पैकेज को सिर्फ इसी बात के लिए रोक दिया कि यार मुझे अभी रेगुलेशन को पास करना है। तो इतना बड़ा प्रोफेशन है सीपीए, तो आपको सेक्रीफाइस करना होगा। अगर आप सेक्रीफाइस नहीं करेंगे तो सीपीए को सेक्रीफाइस फिर आपको करना पड़ेगा। तो चलिए आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। पहला डे ये ओरिएंटेशन सेशन था, अब हम ऑफिशियली स्टार्ट करेंगे पहला लेक्चर फाइनेंशियल स्टेटमेंट का। मीनवाइल अगर किसी के कोई कंसर्न है तो वो चैट बॉक्स में डेफिनेटली मेंशन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने लिखा सर स्टडी प्लान, तो स्टडी प्लान के बारे में डिस्कस करेंगे, आज लंबा सेशन है। अगर किसी को को-, कुछ कंसर्न है डेफिनेटली चैट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं, तो उसका मैं रिस्पॉन्ड आपको करने वाला हूं। चलिए सो डे वन को स्टार्ट कर रहे हैं। पहला लेक्चर बेसिकली है फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड, और जैसा मैंने आपको अभी बताया कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है। तो अगर आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपने ऑलरेडी रिकॉर्डिंग क्लासेस में देख भी लिया है तो भी आप इस लेक्चर को डेफिनेटली अटेंड कीजिए। तो हम जो बात कर रहे हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूएस गैप के अकॉर्डिंग, तो financial statement includes basically balance sheet, जिसको कि स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन बोला जाता है। स्टेटमेंट ऑफ इनकम, ये आपके लिए वर्ड नया होगा। बहुत सारे कैंडिडेट स्टेटमेंट ऑफ इनकम को net profit and loss account के नाम से भी जानते हैं। तो एक कंफ्यूजन आपको इसमें स्टार्टिंग डे वन से भी हो जाएगा कि सर ये स्टेटमेंट ऑफ इनकम, कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, ये बहुत कंफ्यूजिंग लाइन है, तो धीरे-धीरे आपको इन सारी चीजों में क्लेरिफिकेशन दिया जाएगा। अभी इसमें एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसिंग है, क्या कोई स्टूडेंट मुझे बता सकता है कि वो कौन सा फाइनेंशियल स्टेटमेंट है जो यहां पे मिसिंग है? अभी मैंने इसको नहीं लिखा है, तो वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है कैश फ्लो स्टेटमेंट, यहां पर मैंने अभी उसको नहीं मेंशन किया, लेकिन वो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही पार्ट होता है। तो आज के इस लेक्चर में हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो बैलेंस शीट को समझेंगे, क्योंकि gleim स्टडी मटेरियल की स्टार्टिंग से ही अगर हम समझें तो उसमें पहला चैप्टर आपको बैलेंस शीट को देखने को मिलेगा। तो सर हमें gleim की बुक्स को पढ़ना चाहिए कि आपके नोट्स भी सफिशिएंट होंगे? दोनों को पढ़ना चाहिए। मेरे नोट्स में आपको एडिशनल बातें देखने को मिलेंगी, बहुत कुछ डिटेल देखने को मिलेगा over the period of time. तो अगर आपने gleim की बुक को इग्नोर भी कर दिया तो भी मेरे नोट्स से भी पढ़ लोगे तो बहुत बेनिफिट हो जाएगा आपका। तो ये बात मैंने इसीलिए करी क्योंकि मेरे पास हर महीने कम से कम 15-20 स्टूडेंट अदर इंस्टीट्यूट से ज्वाइन करते हैं, वो ऑलरेडी becker लेके बैठे हुए हैं या उनका प्राइवेट सॉफ्टवेयर लेके बैठे हुए हैं। तो प्रॉब्लम क्या आ जाती थी कि हम देते हैं gleim का मटेरियल और उनके पास सॉफ्टवेयर होता है दूसरा। तो फिर मैंने सोचा मैं अपने ही नोट्स दे देता हूं आपको थोड़ा सा उसमें और एडिशन करके। तो डेफिनेटली आपको मेरे नोट्स पढ़ने के बाद फिर चाहे आप becker से पढ़ें, gleim से पढ़ें, किसी से पढ़ें, सब आपको इस, ये नोट्स सबसे बेटर लगने लगेंगे। पूरे डिटेल में इसमें सारी चीजें डालने वाला हूं। सबको स्टडी करने के बाद सबको, सबका बेस्ट मैंने अपने नोट्स में शामिल कर दिया। ओवर द पीरियड आप मालूम कैसे ऑब्जर्व करेंगे, आप जब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे तो मेरे उस नोट्स में वो सारा रेफरेंस आ जाएगा। तो सर हम आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं बैलेंस शीट। तो पहले आज हम देखने वाले हैं बैलेंस शीट का दूसरा नाम है स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन। इसको हम क्या बोलते हैं, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन भी बोलते हैं। तो आपके सामने मैंने balance sheet as per US GAAP बनाई हुई है। अब आपको एक बार लायबिलिटी साइड को अच्छे से ऑब्जर्व करना है, क्योंकि इस क्लास में मेरा ऑब्जेक्ट इंटरेक्टिव सेशन रखना है। तो मैंने आपको चैट बॉक्स में भरपूर लिखने को दिया है कि अगर आपको कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं समझ में आए तो I am more than happy कि आपके चैट बॉक्स में मैं आपको सारा अच्छे से रिस्पॉन्ड कर सकूं। तो सबसे पहले आप देखिए इन लायबिलिटी साइड में आप एक बात ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि सबसे पहले लिखा हुआ current liabilities versus non current liabilities. उसके बाद लायबिलिटीज में हमने current liabilities plus non current liabilities दोनों का टोटल लगा दिया, तो वो क्या आ गई, टोटल लायबिलिटीज। आपको कोई ऐसी आइटम है जो आज तक आपने पहली बार देखी हो, आपको समझ नहीं आ रही हो कि सर ये क्या लिखा है, क्या ऐसा कोई एलिमेंट ऑफ बैलेंस शीट आप यहां पर देख रहे हैं जो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं जिसके बारे में आपको नॉलेज नहीं हो, तो आप मेंशन कर सकते हैं, डेफिनेटली मैं रिस्पॉन्ड करूंगा। बिकॉज मेरी क्लास में बहुत सारे स्टूडेंट बीकॉम ग्रेजुएट हैं जिनका कोई सीए बैकग्राउंड नहीं है, तो आप हो सकता है किसी बात को अच्छे से ना समझते हो, तो मैं डेफिनेटली आपको रिस्पॉन्ड करूंगा। अगर डे वन से आपको एक एक आइटम को क्लियरिटी क्लियरिफाई करते हुए चलना है। तो सबसे पहले हमने लायबिलिटी साइड में सारी बातों को मेंशन किया हुआ है। क्या कोई ऐसा फिगर है जिसको आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं? तो करंट लायबिलिटीज में आप देखिए अकाउंट्स पेबल सबको पता है, accounts payable just like a creditors, अगर इंडियन सिनेरियो के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें। अक्रूड इंटरेस्ट, अक्रूड इंटरेस्ट मतलब क्या हो सकता है कि सर हमारे, हमने इंटरेस्ट ड्यू तो हो गया बट उसका एक्चुअल में हमने पेमेंट नहीं किया, तो that's why it's a liabilities. Current maturity of long term debt, this is very important line. अब देखिए ऐसी लाइन इंपॉर्टेंट इसलिए है कि जब आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे तो आपको ऐसा दे दिया जाएगा कि हमने बॉन्ड को इश्यू किया था ट्वेंटी ईयर बैक और अब वो जस्ट थ्री मंथ बाद मैच्योर्ड होने वाले हैं, तो वो क्या लिखा है, current maturity of long term debt. तो उसको हम क्या करेंगे, बिकॉज वो थ्री मंथ के अंदर पेबल है, विद इन वन ईयर अभी हम उसका पेमेंट करने वाले हैं, that's why it's classify as a current liability. तो अगर वो जल्दी मैच्योर्ड होने वाले नेक्स्ट ईयर में तो हम उसको लॉन्ग टर्म की जगह करंट में क्लासीफाई कर देंगे। इसी तरीके से accrued salary, wages, income tax payable, अपने एक्सपीरियंस से, क्योंकि सारे एमसीक्यू मैंने बहुत सारे सॉल्व किए, इनकम टैक्स पेबल और डेफर्ड टैक्स में एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएँगे। मतलब जब आप एमसीक्यू करेंगे तो उसमें आप देखेंगे, अच्छा कई बच्चे बीच-बीच में वो चला देते हैं, मैं चलिए सो आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं। टैक्स पेबल और डेफर्ड टैक्स, सबसे एक वर्ड आ रहा है डेफर्ड टैक्स और टैक्स पेबल। तो हमने बैलेंस शीट में देखा कि टैक्स पेबल जो है वो करंट लायबिलिटी में क्लासिफाई किया गया है और जो डेफर्ड टैक्स है वो करंट लायबिलिटी में क्लासिफाई नहीं किया। अगर आप नोट्स में देखेंगे तो आपको नीचे देखने को मिलेगा कि डेफर्ड इनकम टैक्स का जो क्लासिफिकेशन है, बहुत सारे एमसीक्यू में ये पॉइंट्स दिया हुआ है, वो लॉन्ग टर्म लायबिलिटी यानी नॉन करंट लायबिलिटीज में उसको हमने क्या किया है, क्लासिफाई किया है। सर नॉन करंट लायबिलिटीज जिसका पेमेंट आप आफ्टर वन ईयर करने वाले हैं, that is called non current liabilities. तो ध्यान रखिए डेफर्ड टैक्स जरूरी नहीं है कि नेक्स्ट ईयर ही आप यूटिलाइज कर लें, दैट्स व्हाई डेफर्ड टैक्स क्या होगा, नॉन करंट पोर्शन माना जाएगा। और अगर इनकम टैक्स जो लायबिलिटी है आपको विद इन वन ईयर ही पे करनी है, क्योंकि इस साल की लायबिलिटी तो ऑब्वियसली बात है आप नेक्स्ट ईयर में पे करेंगे उसको, तो that's why it's classify current liabilities. उसी तरीके से नॉन करंट लायबिलिटीज में हमने bond payable, long term note payables, employee related obligations future में हम पे करने वाले हैं। तो ये सारा क्लासिफिकेशन मैंने यहां पर मेंशन किया हुआ है, balance sheet as per US GAAP. उसके बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन ये वाला है, इक्विटी सेगमेंट।
This is very very important. अगर आप देखिए तो इक्विटी सेगमेंट को समझने के लिए कई स्टूडेंट को बहुत समय लग जाता है। तो इक्विटी का मतलब क्या है? क्या इक्विटी को किसी और भी नाम से जाना जाता है? क्या किसी स्टूडेंट को पता है कि सर इक्विटी को हम दो तीन नाम से जानते हैं? यहां पर केवल इक्विटी वर्ड यूज नहीं करूंगा मैं, इक्विटी के अदर नेम भी। कितने स्टूडेंट को पता है कि सर इक्विटी को और दूसरे नामों से भी जाना जाता है? चैट बॉक्स में मेंशन कीजिए, फिर मैं आपको इक्विटी का मतलब पूरी तरीके से समझा दूंगा। कीर्ति गुप्ता लिख रहे हैं सर इक्विटी मतलब शेयर कैपिटल। कौशल लिख रहे हैं स्टॉक। तो आप सभी गलत हैं। इक्विटी का मतलब यहां पर अगर बिल्कुल सही मामले में देखें तो नेट एसेट्स, नेट वर्थ, ये सब क्या है, इसको हम बोलेंगे इक्विटी। तो अगर आप बैलेंस शीट में देखिए तो आपको कॉमन स्टॉक, मैंने इक्विटी शेयर कैपिटल नहीं बोला था यहां पे, मैंने बोला था वर्ड इक्विटी। तो इक्विटी इंक्लूड्स कॉमन स्टॉक, मतलब कि जिसको आप Indian student equity share capital में जान, के नाम से जानते हैं। इक्विटी के अलावा आपके एक और शेयर्स होते हैं, प्रेफरेंस शेयर होते हैं। तो इक्विटी में प्रेफरेंस भी आएंगे, इस पर्टिकुलर बैलेंस शीट में प्रेफरेंस नहीं है तो क्या हुआ? तो ये ध्यान रखिए, इक्विटी का मतलब प्रेफरेंस शेयर भी हो गया। Additional paid in capital, additional paid in capital मतलब अगर आप पार वैल्यू की फिगर को, अगर आप आपका शेयर टेन डॉलर का है और उसको आप ट्वेल्व डॉलर में इशू कर रहे हैं, तो जो एडिशनल चार्ज कर रहे हैं two rupees, that is called additional APIC, additional paid in capital, just like a premium. तो इंडियन स्टूडेंट इसको सिक्योरिटी प्रीमियम के नाम से जानते थे। एक वर्ड आपको बहुत बार देखने को मिलेगा, एक्यूमुलेटेड ओसीआई। तो बहुत सारे स्टूडेंट इस वर्ड में भी कंफ्यूज हो जाते हैं, एओसीआई। तो बेसिकली एओसीआई के लिए एक अलग से पूरा चैप्टर है, अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम के लिए पूरा चैप्टर है, मतलब प्रीवियस ईयर की other comprehensive income plus current year की other comprehensive income is called AOCI. तो सर हम इसको समझें कि एओसीआई का मतलब क्या है। तो यहां पर वर्ड दिया गया है अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम और उसके साथ में लिखा एक्यूमुलेटेड, है ना, मतलब ऐसे प्रॉफिट और लॉस जो कि पहली बात नेट इनकम में नहीं आती, it is not the part of net income. यही कंफ्यूजन आपको बहुत रहेगा। एओसीआई कभी भी नेट इनकम का पार्ट नहीं होती है। एओसीआई कहां आती है सर? एओसीआई ऐसे प्रॉफिट्स होते हैं जो आपने कैश में रियलाइज नहीं किए, एक्चुअल में रियलाइज नहीं हुए। कितने स्टूडेंट ने जो बेसिक क्लासेस पढ़ी उनमें उनको याद हो कि सर आपने बताया हुआ है।
एओसीआई का कोई एग्जांपल दे सकता है इस क्लास में? कितने अभी पीछे पढ़ के आ रहे हैं कुछ स्टूडेंट तो जो अभी इस क्लास में बैठे हैं वो एओसीआई का एग्जांपल। तो एओसीआई इज मतलब अनरियलाइज प्रॉफिट। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं कि आपके पास कोई फॉरेन करेंसी डेटर्स हो, फॉरेन करेंसी डेटर्स, जब आपने गुड्स सेल किया था one dollar is equal to seventy था, थाउजेंड डॉलर का आपने उनको माल बेचा था, आपको सेवेंटी रुपीज उनसे लेने थे, तो आपकी बुक्स में अकाउंट रिसीवेबल आपने कितने पे रिकॉर्ड की, thousand dollar into seventy, seven lakh rupees आपको लेने थे, लेकिन बैलेंस शीट डेट पर रेट चेंज हो गया। बैलेंस शीट डेट पे क्या हो गया, रेट चेंज हो गया, वो एट्टी हो गया। तो ये जो अकाउंट रिसीवेबल थे वो कितने के हो गए, एट्टी थाउजेंड हो गए। तो ये टेन थाउजेंड का जो बेनिफिट हुआ है, टेन थाउजेंड का बेनिफिट, सर बेनिफिट कैसे हो गया? सर हमने जिस दिन माल बेचा उस दिन हमको सेवेंटी थाउजेंड लेना था, बैलेंस शीट पे डेट पर आकर वो एट्टी थाउजेंड के हो गए। तो जो टेन थाउजेंड का बेनिफिट है, this is called unrealised gain. तो ये अनरियलाइज गेन क्या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डाल दे, फॉरेन करेंसी गेन? नहीं बेटा, इसके ऊपर पूरा चैप्टर आपको पढ़ाया जाएगा कि ओसीआई। तो एक बात आपको ध्यान रखना है कि जब आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे तो वो आपसे कई बार क्वेश्चन में पूछेंगे कैलकुलेट नेट इनकम, और उसमें जानबूझकर ओसीआई की आइटम को वो इंसर्ट कर देंगे। लाइक एक और एग्जांपल देता हूं मैं, आपके पास कोई इन्वेस्टमेंट है, वो अवेलेबल फॉर सेल इन्वेस्टमेंट है। एग्जांपल के तौर पे आपने टाटा कंपनी के शेयर बाय किए, जिस दिन आपने बाय किए आपने हंड्रेड शेयर बाय किए और एक शेयर की प्राइस थी वन ट्वेंटी, तो आपका इन्वेस्टमेंट कितना हुआ इंटू वन ट्वेंटी अगर हम करें तो ट्वेल्व थाउजेंड का। बैलेंस शीट डेट पर, बैलेंस शीट डेट पर तो वो वन ट्वेंटी की जगह उसका वन फोर्टी हो गई, मार्केट चेंज हो गया, तो आपकी इस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी हो गई, फोर्टीन थाउजेंड। तो ये जो टू थाउजेंड का अनरियलाइज गेन है, क्या आपको एक्चुअल में कोई प्रॉफिट हो गया क्या? नहीं सर, एक्चुअल में प्रॉफिट नहीं हुआ। अभी केवल बैलेंस शीट डेट पर जो इन्वेस्टमेंट हमारा ट्वेल्व थाउजेंड का था वो फोर्टीन थाउजेंड का हो गया, तो ये एक प्रकार का अनरियलाइज गेन हुआ। सर ट्वेल्व की चीज फोर्टीन में हो गई। यार आप सोचो, आप बाजार से गोल्ड खरीद के लेकर आए, मैं सिर्फ एग्जांपल के लिए बोल रहा हूं, गोल्ड को वैसे ओसीआई में नहीं आता, शेयर्स आपने खरीदे, ट्वेल्व थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया और उसकी वैल्यू फोर्टीन थाउजेंड हो गई। क्या आपने मार्केट में जाके शेयर को बेचा? नहीं बेचा सर, ये अनरियलाइज गेन है। तो एज पर यूएस गैप ये कहां पर आएगा? ओसीआई में।
चलिए जनरल एंट्री कितने स्टूडेंट बना बता सकते हैं? सर ट्वेल्व थाउजेंड का हमारा इन्वेस्टमेंट था, क्योंकि एग्जाम में जनरल एंट्री भी आती है सिमुलेशंस में, हम सारा डिस्कशन करेंगे। ट्वेल्व थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट था, फोर्टीन थाउजेंड हो गया। बताइए जनरल एंट्री क्या पास करोगे आप फटाफट, और अगर पार्टिसिपेट करेंगे तो थोड़ा सा बेटर होगा। हाँ, अभी कीर्ति गुप्ता ने पूछा कि सर गोल्ड प्राइस इंक्रीज हो गई तो उसको ओसीआई में क्यों नहीं डाल रहे, क्योंकि यूएस गैप ने कुछ स्पेसिफिक अनरियलाइज गेन और लॉसेस के बारे को ही प्रिस्क्राइब किया है, जिसके अकॉर्डिंग इनका गेन और लॉस ओसीआई में आएगा, बाकी सारा नेट प्रॉफिट में आएगा। इसीलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन था आपका, अ, कीर्ति गुप्ता, कि कुछ स्पेसिफिक ट्रांजेक्शन ही है जिसको ओसीआई में डाला जाता है। अब मैं आपको एक एग्जांपल भी दूँगा और। तो सर सिंप्लीफाई जनरल एंट्री क्या हो जाएगी? जब हमने इन्वेस्टमेंट किया था तो हमने investment account debit to cash किया था ट्वेल्व थाउजेंड। यस सर, ये हमने लेट से फर्स्ट जनवरी को इन्वेस्टमेंट किया था और हम अभी क्वार्टरली रिजल्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, थर्टी फर्स्ट मार्च को हम बैलेंस शीट बना रहे हैं। उस दिन हमारे इन्वेस्टमेंट की वैल्यू फोर्टीन थाउजेंड हो गई, तो सर इन्वेस्टमेंट को तो हम क्या कर देंगे, <coughs> डेबिट कर देंगे, लेकिन यहां पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की जगह क्या करेंगे, ओसीआई में इसको क्या कर देंगे, क्रेडिट। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से और पूछता हूं, सर मैंने फिफ्टींथ अप्रैल को इस इन्वेस्टमेंट को सोल्ड आउट कर दिया, सेवनटीन थाउजेंड में टेक्निकल शुरू कर दिया मैंने पॉइंट, यहां से मैंने थोड़ा सा लेवल बढ़ा दिया। जो भी स्टूडेंट अगर इसकी जनरल एंट्री बता दे कि सर इन्वेस्टमेंट सेवनटीन थाउजेंड में आपने बेच दिया, क्या जनरल एंट्री होगी आप सभी को बताना, मैंने मौका दिया। क्लास में इंटरेक्टिव रखेंगे, थोड़ा सा स्लो चलेंगे हम स्टार्टिंग दौर में। अगर आप में आप बहुत अच्छा पढ़ते रहे <coughs> तो डेफिनेटली आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा पार्टिसिपेट करने का। <coughs> जनरल एंट्री क्या होनी चाहिए सर? तो सर सीधी बात है, आपने इन्वेस्टमेंट को सेल आउट कर दिया है, तो बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर मैं लोगों की एंट्री चेक कर लूं। कुछ बच्चे बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, पार्टिसिपेट थोड़ा सा करेंगे तो बेटर होगा। कैश अकाउंट डेबिट तो होगा सर, जो आपने यहां पे मेंशन किया seventeen thousand, cash account debit seventeen thousand हो गया सर। तो इन्वेस्टमेंट किस वैल्यू पे क्रेडिट करें सर? सर इन्वेस्टमेंट ट्वेल्व का पहले था, हमने यहां पे टू थाउजेंड की वैल्यू बढ़ा दी थी ना जब अनरियलाइज गेन हुआ था, तो फोर्टीन थाउजेंड पे पहुंचा दिया था ना ये, तो अभी इन्वेस्टमेंट फोर्टीन थाउजेंड का बैलेंस शीट में आ रहा होगा।
To profit and loss account. Profit and loss account की जगह इसको हम नेट इनकम बोल देंगे। यहां पर profit and loss account word use नहीं करना है। तो सर एक्चुअल में मैं 3000 का प्रॉफिट हुआ। बस अब एक बात यहां पे मैं आपको और मेंशन करने जा रहा हूं, वो टेक्निकल है, ये तो सबको समझ में आ गई होगी सर। अब बताइए ये प्रॉफिट जो हुआ वो रियलाइज है या अनरियलाइज है? तो Ritu net income word use करें, profit and loss account it's Indian scenario, हम यूएस गैप को पढ़ रहे हैं। तो सर एक बात अब हमें यहां पर देखनी पड़ेगी कि हमें ये रियलाइज प्रॉफिट हो गया, दैट्स वाई हमने इसको नेट इनकम में डाला। अब एक प्रोविजन और है, ये टेक्निकल है बेटा, जब भी कोई टेक्निकल पॉइंट आएगा ना तो मैं आपको एम्फेसाइज कर दूंगा। अब आपके पास ऑलरेडी ओसीआई में कितना अमाउंट पड़ा है, ऑलरेडी कितना पड़ा हुआ है ओसीआई में? तो सर ओसीआई में हमारे पास 2000 पड़ा हुआ क्रेडिट। तो ये जो अनरियलाइज प्रॉफिट था अब ये क्या हो जाएगा, रियलाइज हो गया, तो इसको क्रेडिट करके यहां से डेबिट करके कहीं और ट्रांसफर करना पड़ेगा। और कहां ट्रांसफर करें कौन बताएगा? ये 2000 रियलाइज हो गया, तो रियलाइज प्रॉफिट अब ओसीआई में नहीं पड़ा रहेगा, इसको हम नेट इनकम की जगह कहां ट्रांसफर कर देंगे, to retain earning. Sir retained earning versus net income भी कोई डिफरेंट सिनेरियो होता है क्या? चलिए मैं अगर मैं नाम लेकर पूछूं थोड़ा सा क्लास में अटेंटिव रखने के लिए, बताइए कीर्ति गुप्ता आप नए हैं ना, रिटेन्ड अर्निंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्या डिफरेंस होता है? ज्योति आप भी मेंशन कर सकते हैं, हम्म? क्योंकि आपने अगर बेसिक क्लासेस पढ़ी हैं, मेरी एक सुपर 75 का डे वन का लेक्चर अगर आप देखेंगे, मैं बेसिक फंडामेंटल में भी ये पॉइंट्स को बताता हूं। What is the difference between retained earning? तो बिल्कुल ठीक लिखा है कीर्ति गुप्ता आपने, retained earning is the previous profits accumulated, past में जो भी प्रॉफिट आपने कमाया है वो नेट इनकम में जाता है, और ओ सॉरी पास्ट के प्रॉफिट रिटेन अर्निंग में और current year profit net income में। तो ये बात के ऊपर भी एमसीक्यू है। Multiple choice question is a very dangerous situation. आपको यही सिचुएशन दी जाएगी, थ्योरी बना के पूछ लिया जाएगा कितना अमाउंट नेट इनकम में जाएगा और कितना अमाउंट रिटेन अर्निंग में जाएगा, तो ये भी पहचानना होगा। तो सर ओसीआई हमने क्या किया, ओसीआई से ट्रांसफर कहां पर कर दिया सर, रिटेन अर्निंग में कर दिया। क्यों कर दिया? बिकॉज वो अनरियलाइज प्रॉफिट जो था वो अब रियलाइज हो गया है। तो आपको यह ध्यान रखना है कि जब कभी भी क्वेश्चन में इस प्रकार की जनरल एंट्री सिमुलेशंस करते समय आपको बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। ध्यान रखिए, ये सीपीए पढ़ रहे हैं आप, तो यहां पर आपको वर्ड टू वर्ड पढ़ना पड़ेगा, लाइन बाय लाइन पढ़ना पड़ेगा, और छोटी-छोटी बातों को जैसे मैं यहां पे बोल रहा हूं तो इसको आपको नोट्स में लिखना पड़ेगा।
जी ज्योति, आपने जो चैट बॉक्स में लिखा उसका रिप्लाई मैं यस में दे रहा हूं। उस चैट को मैं इसलिए नहीं पढ़ रहा, बाकी दूसरे स्टूडेंट कंफ्यूज ना हो जाए। आप करेक्ट हैं, जो आपने मेंशन किया उसका आंसर यही है। सो सर हमने एक बात समझी, मतलब की टेक अवेज। अभी मैं आपको क्योंकि बेसिक समझा रहा हूं फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, कुछ की बात मैंने यहां पर आपको समझाना है और आज के बाद आप इस बात को नहीं भूलेंगे। ओसीआई अलग बात है, नेट इनकम अलग है, और एक और बात अलग है कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। अगर आपने इसको समझ लिया, इन तीनों को बहुत अच्छे से, इन तीनों में आपको डिस्टिंग्विशमेंट समझ में आ गया कि सर ओसीआई क्या है, नेट इनकम क्या है, कॉम्प्रिहेंसिव इनकम क्या है, तो आपके 30% क्वेश्चन सही होना शुरू हो जाएंगे। सच बोल रहा हूं, 30% पोर्शन पहली यूनिट का सही हो जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, सेल्स कहां पर आनी चाहिए? पोल कर लेते हैं, छोटा सा है, बहुत बेसिक लेवल की बात। सेल्स कहां पर आनी चाहिए? क्रेडिट सेल्स, अभी एक्चुअल में पैसा नहीं मिला है, एग्जामिनर ने एक क्वेश्चन दिया था क्रेडिट सेल्स वर्ड, उन्होंने कैश वर्ड यूज नहीं लिखा है, तो credit sales is a part of net income और ओसीआई। तो मैं ऑप्शन दे रहा हूं आपको, मेरे को पता है क्लास में कुछ बच्चे इस, इस बात का आंसर गलत देंगे, इसीलिए अभी शुरुआती दौर है तो थोड़ा स्लो चल रहा हूं। एक सेकेंड, मुझे पूरी उम्मीद है कुछ बच्चे इसको गलत देंगे आंसर। कुछ बात मुझे बोलनी थी यहां पे, वो एल ओ आर सी आई लिखा गया, आप उसको ओसीआई समझना ना, टाइपिंग टाइपो एरर हो गया। वोट देने का अधिकार सबको है और सभी वोट दें। क्रेडिट सेल्स लिखा है मैंने, बस मैं देखना चाहता था कौन से स्टूडेंट नेट इनकम लिखेगा, कौन सा इनकम स्टूडेंट ओसीआई लिखेगा। अब कुछ बच्चे वोट नहीं दे रहे हैं, समय अपना भी खराब कर रहे हैं, तो वोट देना कंपलसरी इस क्लास में। अभी 55% बच्चों ने आंसर दिया। मैंने आपसे सिंपली पूछा क्रेडिट सेल ओसीआई में आएगी या नेट इनकम में आएगी।
तो सर पहली बात, चलो दो बच्चे लिख रहे हैं, अभी अभी भी तीस परसेंट बच्चों ने वोट नहीं डाला है, समय ना खराब करें, क्लास लाइव क्लास चल रही है तो लाइव क्लास में समय आपका है, जितनी जल्दी हो सके ऐसे क्वेश्चन को मैं सोचने का समय नहीं लेना चाहिए, मेरा ऐसा मानना है, क्योंकि एग्जाम में थर्टी सेकंड में आपको आंसर देना पड़ेगा। चलिए तो एक मिनट से कम का समय लेकर जो बच्चों ने आंसर दिया, तो दो बच्चे बोल रहे हैं ओसीआई में और 89% बोल रहे हैं, बाकी नहीं बोल रहे हैं तो वो वैलेंटाइन डे मना रहे हैं आज कि बोले आज हमको आंसर नहीं देना है। So sir credit sale is a part of net income, OCI में नहीं आएगा बेटा, वो ये अनरियलाइज सेल कर दी तो ये रियलाइज प्रॉफिट ही है। हमने माल बेच दिया, भले उधारी में बेचा, मिलेगा तो सही ना, बाद में तो मिलेगा ना। सर नहीं मिला तो डूब गया तो क्या हुआ, तो भी लॉस नेट इनकम में ही डेबिट होगा, तो इट्स रियलाइज प्रॉफिट। हमने ऑनरशिप यहां पे क्या कर दी है, ट्रांसफर कर दी है। तो OCI, net income, comprehensive income तीनों अलग-अलग बातें हैं और तीनों में ही कई बार आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। अच्छा वो जानबूझ के कई बार ऐसा दे देंगे अर्थक्वेक आ गया, अब मैं आपसे पूछता हूं अर्थक्वेक आ गया और मेरी मशीनरी डिस्ट्रॉय हो गई, ओसीआई और नेट इनकम, फटाफट ओसीआई और नेट इनकम, मतलब इतना क्विक आपका रिस्पॉन्ड होना चाहिए कि बटन तुरंत दब जाना चाहिए। सर अर्थक्वेक आ गया तो भी क्या हुआ? अब देखो एक शुभम शर्मा ने लिख दिया ना ओसीआई, बस इसीलिए सीपीए एग्जाम डिफिकल्ट हो जाए। क्या अर्थक्वेक आए तो ये अनरियलाइज्ड है क्या? कोई वैल्यू थोड़ी, एक्चुअल लॉस है नेट इनकम। ओसीआई में केवल अनरियलाइज, अनरियलाइज वर्ड आते हैं, अनरियलाइज वो भी स्पेसिफिक फाइव और सिक्स, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सर ऐसे कंफ्यूजन वाले आपको वर्ड देखने को मिलेंगे, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस मैं बार-बार यही कह रहा हूं कि आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो सर हमने ओसीआई के बारे में डिस्कस किया, रिटेन अर्निंग, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट, इन सबके टोटल को मिलाकर हम क्या बोलते हैं, इन सबके टोटल को मिलाकर ही आप क्या बोलते हैं, इक्विटी बोलते हैं। और इस इक्विटी का ही दूसरा नाम है नेट एसेट। चलिए इस क्वेश्चन में आप एसेट साइड देखिए, आपको टोटल एसेट्स देखने को मिल रही है, ये, ये टोटल साइड, ये देख रहा, इस साल का करंट ईयर का देख रहे होंगे ना आप, ये ग्रीन बनाने के लिए मैंने ड्रॉ किया है। सर टोटल एसेट्स इस बैलेंस शीट में करंट साइड में total asset not net ten lakh forty thousand है सर। हाँ सर लिख दो, पहले जाके एक्सेल में लिख देते हैं, तो हम लिख देते हैं, कुछ बात आपको बतानी थी यहां पर। टोटल एसेट्स टेन लाख फोर्टी थाउजेंड, अब आप देखिए टोटल लायबिलिटी कितनी है यहां पे करंट ईयर में। टोटल लायबिलिटी, मैंने यहां पे टोटल एसेट्स लिए टेन लाख फोर्टी थाउजेंड लिए ना, टोटल लायबिलिटी देखिए कितनी है सर। टोटल लायबिलिटी है हमारी टेन लाख है। फिगर अगर देखिए six plus ten plus three ninety है ना। कई लोग लिख रहे हैं सर टोटल लायबिलिटी अगर हम देखें, हाँ टोटल एसेट्स का फिगर मैंने गलत लिख लिया है, टोटल एसेट्स एटीन लाख है ना। टोटल लायबिलिटी कितनी है सर? टोटल लायबिलिटी अगर हम देखें तो ये है टेन लाख, तो अगर एटीन माइनस टेन लाख कर दें तो नेट एसेट्स एक जीरो वहां अगेन, अगेन कम लग गया। तो कई बार लिखते समय टाइपिंग मिस्टेक हो जाए तो आप लोग थोड़ा सा देख लेना, पांच छह शून्य लगेंगे ना। तो सर ये जो एट लाख आया this is called net asset. हाँ सर नेट एसेट आए। अब देखिए इक्विटी का टोटल भी आठ लाख है, तो सर हम ये कह सकते हैं कि टोटल एसेट्स में से टोटल लायबिलिटी माइनस कर दें, that is called, this is also called equity, और इक्विटी को ही नेट एसेट्स बोलते हैं। तो ऐसे कई बार आपको फिगर मिसिंग कर दिए जाएंगे, आप पता चले इक्विटी में common, additional paid in capital, accumulated OCI और रिटेन अर्निंग ढूंढ रहे हैं और आपको एसेट साइड से कैलकुलेट करना है, तो आपका माइंड बहुत ओपन होना चाहिए यहां पर कि आपको हर चीज माइन्यूटली पता होनी चाहिए। अब मैं यहां पर और थोड़ा सा उसको सिंप्लीफाई करूं, कई बार ऐसे क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाएंगे। किसको नेट वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला पता है? नेट वर्किंग कैपिटल क्या? आपने देखो बीकॉम तो पढ़ा हुआ है ना, ट्वेल्थ क्लास तो पढ़ी हुई है ना, नेट वर्किंग कैपिटल किसको पता है? सर हम सबको पता है, current assets minus current liabilities. नहीं पता है तो इसको पता कर लेना नेट वर्किंग कैपिटल। अब मैं एक वर्ड यहां पे लिख रहा हूं, net working capital plus fixed assets, या लिख लो net working capital plus non current assets minus non current liability. इसको क्या बोलेंगे, कोई बता सकता है?
कितने स्टूडेंट को पता है कि सर ये क्या, इसके इक्विवेलेंट क्या होना चाहिए? अगर आपने इस लेवल पर जाकर सोच लिया, मतलब आपका बेस सुपर डुपर स्ट्रांग है। जल्दी बताइए इसको, इसको भी क्या हम इक्विटी बोलें? हाँ सर ये भी तो इक्विटी ही है। सर क्या बात कर रहे हो, आपने तो नेट वर्किंग कैपिटल लिखा। बेटा देखो ना, हमने यहां पे नेट वर्किंग कैपिटल को क्या बोला, current assets minus current liability, plus उसमें मैंने क्या जोड़ दिया, नॉन करंट। एमसीक्यू है इसीलिए बता रहा हूं मैं। तो सर ऑब्वियस सी बात है, करंट प्लस नॉन करंट मतलब टोटल एसेट्स हो गई, और इसमें से आपने करंट लायबिलिटी और इधर आपने माइनस कर दिया वापस से नॉन करंट लायबिलिटी, तो दोनों मिलाकर तो इक्विटी हो गया ना। अब ये बात जो है वो रिव्यू प्रोवाइडर्स नहीं लिखते, बताओ क्यों नहीं लिखते होंगे? और वो सीधे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में बात दे देते हैं, बोले सर किसी बुक में कहीं नहीं लिखा, और स्टूडेंट फिर स्ट्रगल करते, क्यों नहीं लिखते होंगे? क्या लगता है आपको क्यों, क्यों नहीं लिखते होंगे वो बात? और फिर आप बोलोगे सर कोचिंग वालों ने भी नहीं पढ़ा है, बहुत सारे तो पढ़ाते नहीं, मैं तो बताता हूं ये बात, क्यों नहीं लिखते, उसका लॉजिक क्या होगा? वो इसीलिए नहीं लिखते क्योंकि सीपीए कौन सा कोर्स है, आफ्टर ग्रेजुएशन, स्किल अपग्रेड, मतलब वो ऐसा मानते हैं कि आप अमेरिका के जितने इक्विवेलेंट ग्रेजुएट क्वालिफाइड हो, मतलब अमेरिका की एजुकेशन को वो पैरामीटर रखते हैं, वो उनको थोड़ी पता कि आप इंडिया के किसी बिहार की यूनिवर्सिटी से या इंडिया में आपने दो वन नाइट स्टडी करके ग्रेजुएशन कर लिया था। अब आप कभी ग्रेजुएशन में इतना डिटेल में तो पढ़े ही नहीं हो ना कि नेट असेट्स मतलब नेटवर्थ और उसमें वर्किंग कैपिटल, तो वो ऐसा थोड़ी सोचती। उन्होंने तो इसीलिए तो आपको क्रेडिट्स बोली कि one year equal to thirty credits, thirty thirty ninety, और अमेरिका में चार साल का ग्रेजुएशन तो वन ट्वेंटी के ऊपर आप ये क्या करो, स्किल को अपग्रेड करो। तो वो ऐसा अज्यूम करते हैं कि आपको पहले से पता है, आपको पहले से पता है ये बात, ऐसा वो मान लेते। That's why Indian BCom graduate struggle करते हैं, और that's why chartered accountant student struggle क्यों नहीं करते पता है? क्योंकि वो सीए इंटर को पास करके आ चुके होते हैं। मैं बोलता हूं तो कहीं बोलते हैं कि सर आप बोलते हो कि सीए इंटर वाले आसानी से पास कर लेते हैं, वो इसीलिए बेटा आसानी से पास कर लेते हैं। सीए इंटर में already advance account, company account, CA inter पे दो लेवल पे है, फाइनल लेवल पे भी वो ऑलरेडी पढ़ के आए और वो पढ़ के नहीं आए, वो institute of chartered accountant of India की एग्जाम देके आए हैं, और वो एग्जाम कोई छोले देके नहीं पास हो सकता, ये मैं आपको लिख के दे रहा हूं। सीए इंटर की एग्जाम टफेस्ट एग्जाम होती है, उसमें आपको बहुत कुछ वो टेस्ट करते, तो वो ऑलरेडी अपग्रेड हो जाते, तो उनको बड़ा आसान लगता है। अगर आप सीए इंटर स्टूडेंट हैं तो आपके पास होने के चांसेस डबल हैं, लेकिन अगर आपने उस लेवल की स्टडी नहीं करी तो आपको उस अपना लेवल अपग्रेड करना होगा। इसीलिए मेरी सुपर 75 की क्लासेस को आप देखिए, उसमें आपको यह बेनिफिट मिल जाएगा।
अदरवाइज आपको दुनिया की किसी बुक में इस प्रकार का एग्जाम्पल देते हुए नहीं मिलेगा। ये एग्जाम्पल तो आईसीएआई ने दिया हुआ है तो मैंने आपको बता दिया। लेकिन सर क्या क्वेश्चन होंगे ऐसे? हाँ होंगे, डेफिनेटली होंगे, 200% होंगे और इससे भी ज्यादा लेवल के हो सकते हैं। तो सर हर चीज को बुक में एक्सप्लेन नहीं किया है, लेकिन मेरी कोशिश रहेगी कि 100% मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जिस बात के ऊपर बन सकते हैं उसके एग्जाम्पल को हम यहां पे कवर करें। That's why आपको मेरे लेक्चर में बहुत कुछ एडवांटेज मिलेगा। तो सर इक्विटी क्लियर हो गया सभी को? कोई ऐसा स्टूडेंट जिसको अभी भी इक्विटी का मतलब समझ में नहीं आया? ये इक्विटी समझना इसलिए भी बहुत जरूरी है क्योंकि इक्विटी का रेफरेंस हर जगह आएगा बेटा। कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओगे 15 नंबर की यूनिट वहां पे भी पूछेंगे। तो इक्विटी वर्ड आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला है एंटायर यूनिट में। इन्वेस्टमेंट पढ़ने जाओगे वहां पे भी इक्विटी आएगा। तो इक्विटी का मतलब यहां पर आज के बाद आपको क्या पता है, इक्विटी का मतलब सर यहां पर नेटवर्थ होता है, इक्विटी शेयर कैपिटल नहीं होता यूएस गैप के अकॉर्डिंग। तो आगे बढ़ते हैं। तो सोचिए हमने एक स्लाइड को समझने में इतना एनर्जी और इतना टाइम लिया, तो आपको भी पढ़ते समय ये छोटी-छोटी बातें ही ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। इक्विटी को समझाया है तो इक्विटी के साथ में एक वर्ड लिखा residual, after total liabilities are subtracted from the total assets. मैंने एग्जांपल भी दे दिया, आपको समझा भी दिया। तो इक्विटी में क्या-क्या आ जाता है sir? Par value of preferred stock, equity stock जिसको कॉमन, तो अमेरिका में इक्विटी शेयर को क्या बोला जाता है? कॉमन बोला जाता है, कॉमन स्टॉक। रिटेन्ड अर्निंग हमने समझ लिया, ओसीआई को हम समझ चुके हैं, एओसीआई पुराने प्रॉफिट प्लस करंट ईयर के प्रॉफिट मिलाकर क्या बन जाती। अब एक वर्ड आ रहा है non controlling interest in the consolidate entity. बस ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी पार्ट ऑफ इक्विटी है। यहां पर वर्ड क्या लिखा है? Non controlling interest. कितनों को पता है क्या है ये नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट? हम्म, क्या है सर ये? तो सर नॉन कंट्रोलिंग का कंसेप्ट तभी अराइज होगा जब सब्सिडरी और होल्डिंग का कॉन्सेप्ट अराइज होगा। किसका? सब्सिडरी और होल्डिंग। सर एक एच लिमिटेड है, एक बेटा एस लिमिटेड है, ठीक है। एच लिमिटेड ने एस लिमिटेड के अंदर 90% शेयर होल्ड कर रखे, तो सर टेन परसेंट किसी और ने होल्ड कर रखे होंगे, हमने, आप ऐसा सोचो मेरे पास किसी दूसरी कंपनी के नाइंटी परसेंट शेयर है तो मैं उसको कंट्रोल कर रहा हूं, बाकी दस परसेंट लोग तो कंट्रोल नहीं कर रहे ना। तो इस टेन परसेंट को हम क्या बोल रहे हैं, एनसीआई, इसको हम बोल रहे हैं नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, शॉर्टकट लिख देते हैं। अब सर इसका एक और नाम है माइनॉरिटी इंटरेस्ट, जो कि इंडिया में यूज किया जाता, अमेरिका में नहीं किया जाता, एनसीआई। तो अब मेरा आपसे क्वेश्चन है, ये एनसीआई इक्विटी में कब आएगा, इन व्हाट सिचुएशन आएगा, यही बात इंपॉर्टेंट है, आपको चैट बॉक्स में इसका आंसर देना, कब आएगा ये। पार्टिसिपेशन बहुत जरूरी है। कई लोग बिल्कुल ऑडियंस बन के बैठे हुए हैं, मैं इसलिए बीच-बीच में चेहरा अपना भी दिखा रहा हूं और आप लोगों को भी देख रहा हूं कि कई स्टूडेंट केवल सुन रहे हैं। अच्छी बात है, थोड़ा हाथ पैर चलाना जरूरी है। हाँ, कौशल कुमार ने ठीक लिखा है सर, इक्विटी में एनसीआई तभी आएगा जब हम कंसोलिडेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हों। क्या बना रहे होंगे? When we are preparing consolidate financial statement. और अगर हम कंसोलिडेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं बना रहे हैं तो सर एनसीआई का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। तो ये बात आपको ध्यान रखना, एनसीआई तब तक कॉन्सेप्ट नहीं आता जब तक आप कंसोलिडेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं बनाते। गेटिंग माय पॉइंट? तो सर इक्विटी में एनसीआई भी आता है। समझ में आ गया होगा आपको क्या बोलना चाह रहा था मैं। हाँ, तो संदीप जो लिख रहे हैं, this are the small share holder shown in the consolidated financial. हाँ, स्मॉल शेयर होल्डिंग पोर्शन को हम क्या बोल सकते हैं, एनसीआई बोल सकते हैं। तो ये बात भी इंपॉर्टेंट थी। अगला कॉन्सेप्ट आप एक देख रहे हैं, ट्रेजरी स्टॉक। जब हम हमारे ही शेयर खरीद लें, बाय बैक, इंडिया में इसको क्या बोलते हैं बेटा, बाय बैक। जब कंपनी अपने ही शेयर खरीद लेगी तो उसको हम क्या बोलेंगे, ट्रेजरी स्टॉक। तो sir it is part of equity, तो बेटा ये इक्विटी में से क्या कर दिया जाएगा, सब्सट्रैक्ट कर दिया जाएगा। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में डेबिट फिगर होता है, क्रेडिट फिगर होता है, तो आप बता दोगे डेबिट साइड, ये तो बता ही दोगे ना सब्सट्रैक्ट। तो सर ट्रेजरी स्टॉक की जनरल एंट्री कौन बता सकता है? क्लास में ऐसे बच्चे हैं कि नहीं है जिनको ट्रेजरी स्टॉक की जनरल एंट्री आती है कि नहीं आती? क्लास का लेवल जज करना है बस, दैट्स वाई मैं पूछ रहा हूं, क्योंकि क्लास का लेवल जैसा होते जाता है वैसा मेरा लेवल भी होते जाता है लाइव क्लास में।
तो sir simple simplify general entry एक ही होने वाली है, treasury stock account debit, equity नहीं आशुतोष, अरे हमने खरीद रहे हैं तो sir treasury stock account debit कर दो बेटा, टू कैश कर दो या बैंक कर दो, है ना, बैंक जेब से पैसा क्या होगा ना, यहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, treasury stock account debit to bank. तो सर ट्रेजरी, तो सर नट शेल में आज आप यहां पे लिख दो इक्विटी में क्या क्या आता है, लिखना क्या हुआ तो लिखा ही हुआ था हमने, कॉमन स्टॉक हो गया sir, additional paid in capital हो गया सर, रिटेन अर्निंग हो गई सर, ओसीआई हो गई सर, और क्या लेस कर दो, हम प्रेफरेंस स्टॉक होंगे तो लिख देंगे, लेस कर दो ट्रेजरी स्टॉक। तो common stock, additional paid in capital, retain earning, OCI minus treasury stock करेंगे, that is called equity as per US GAAP. और बहुत सारे एमसीक्यू केवल कैलकुलेशन ऑफ इक्विटी के ऊपर आपको देखने को मिल जाएंगे। बस अब आपकी लेवल ऑफ इंटरप्रिटेशन अगर अच्छी है तो डेफिनेटली आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी यहां पर समझने में। अब एक डेफिनेशन आ रही है करंट एसेट्स की, ये बताना बहुत जरूरी है। तो अभी इतना समझिए कि सर करंट एसेट्स का मतलब ऐसी एसेट्स जो कि विद इन वन ईयर कैश में रियलाइज हो। अभी आधी डेफिनेशन बोल रहा हूं, पूरी नहीं बोल रहा हूं, क्योंकि फिर आपके लिए वर्ड आ जाएगा ऑपरेटिंग साइकिल। तो डेफिनेशन क्या है? कैश और other assets resources commonly identify those which are reasonably expected to be realised in cash और sold consumed during the normal operating cycle और वन ईयर whichever is longer. Sir current assets हम उनको बोलते हैं जिसका रियलाइजेशन, जैसे स्टॉक को आप विद इन वन ईयर बेच दोगे, इन्वेंट्रीज तो वो आपकी करंट एसेट्स, अकाउंट रिसीवेबल से पैसा वन ईयर में रियलाइज हो जाता है, वो करंट एसेट्स है। Certain individual trading available for sale और हेल्ड टू मैच्योरिटी डेब्ट जो कि आप कैश में एक साल के अंदर बेचने वाले हो, प्रीपेड एक्सपेंडिचर, सर्टेन इंडिविजुअल, हर वो एसेट जिसको आप विद इन वन ईयर रियलाइज करने वाले हो वो आपकी क्या कहलाती है, करंट एसेट्स कहलाती है। सर इतनी सी बात के ऊपर भी क्या एमसीक्यू हो सकता है? अब मैं आपको एक बात बताना चाह रहा हूं कि देखिए आपका बेसिक सुपर डुपर स्ट्रांग क्यों होना चाहिए, सुपर डुपर स्ट्रांग, क्योंकि जब मैंने कुछ सैंपल बेसिस पे क्वेश्चंस यहां पे आपको मैं दे रहा हूं जो आपने पढ़ा अभी, अब जब आप एमसीक्यू करने जाएंगे आपको gleim का सॉफ्टवेयर मिलेगा, ये हमारा एलएमएस है। तो कई बार आपको इसे लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। देख रहे हैं यहां पर कितना बड़ा क्वेश्चन है और क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं। तो जब कभी भी आप एक लॉन्ग क्वेश्चन को, मैं आपको करंट असेट्स के रिस्पेक्ट में ही एक बड़ा क्वेश्चन सॉल्व कराना चाह रहा था। अब स्टूडेंट क्या ना घबरा जाते हैं इतने बड़े क्वेश्चन को देखकर। इन 30 जून, तो जब कभी भी एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है, लॉन्ग क्वेश्चन, तो आपको हमेशा बॉटम से स्टार्ट करना चाहिए। पहली बात तो ये, मैंने अभी स्टार्टिंग में लिखा था ना ओरिएंटेशन सेशन में, सीपीए के एमसीक्यू में सबसे बड़ा चैलेंज आपको लॉन्ग क्वेश्चन में फेस करना पड़ेगा। तो अब जैसे इस क्वेश्चन में लिखा है इन जून 30 ईयर 6 ईयर बैलेंस शीट। अच्छा, ये वाली भी प्रॉ-, ये भी प्रॉब्लम आपको आएगी। यहां पर ऐसे कोई 2014 2015 नहीं लिखेंगे वो, यहां पर वो ईयर लिखेंगे। तो language some time can play very crucial role. तो अब जैसे इस क्वेश्चन में लिखा है in June 30 year 6 balance sheet what should report as a current assets. तो अब आप इतने बड़ी बैलेंस शीट में क्रेडिट साइड को क्यों देख रहे हैं? ये काम की चीजें हैं क्या? कैश ओवरड्राफ्ट इधर की चीज नहीं, एसेट किस तरफ देखना चाहिए हमें सॉल्व करते समय? सर डेबिट साइड देखना चाहिए। तो एक बात ध्यान रखिए कि जब कभी भी आपको बड़े क्वेश्चन एग्जाम में समय से सॉल्व करना हो तो पहले बॉटम से पढ़ लो, कैलकुलेट करंट एसेट्स। तब आपके दिमाग में आना चाहिए कि सर करंट एसेट्स ये हो सकती है, account receivable, inventory, prepaid expenses, land held for resale. अब ईयर बड़ा इंपॉर्टेंट होगा सिक्स्थ ईयर की बैलेंस शीट में, सिक्स्थ ईयर की बैलेंस शीट में। और देखो एक एक लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट, जून 30 ईयर की बैलेंस शीट में आपको बताना है, तो उन्होंने एक वर्ड लिख दिया land held for resale 1 lakh, उससे नीचे, नीचे adjustment land held for resale was sold on July 15। तो बताइए ये करंट असेट्स का पार्ट होगा कि नहीं होगा, अब आपको सोचना है, होगा कि नहीं होगा। तो सर करंट असेट निकालना है तो ऑब्वियसली बात है लैंड हेल्ड फॉर रीसेल, और वो बोल रहे हैं कि 15 जुलाई। तो एक मैं आपको हिंट दे रहा था यहां पर एमसीक्यू में, बॉटम से पढ़ो और छोटी छोटी डेट्स बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। हम 30 जून की बात कर रहे हैं और ये 15 जुलाई को उन्होंने लिखा है भेज देंगे। उसके बाद और तो कोई एसेट्स है नहीं, प्लांट प्रॉपर्टी एंड इक्विपमेंट के बारे में लिखा हुआ है। अब एक लाइन और आ गई यहां पर, ये क्वेश्चन टिपिकल क्वेश्चन था इसलिए मैंने इसको लिया। ऐसे कुछ टिपिकल क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे क्लास में।
अब यहां लिखा cheque amounting 30,000 were return to vendor and recorded on June 29 year 6। Sir हमने एक 30,000 का चेक लिखा वेंडर को, कब लिखा सर? 29 जून को। मतलब आपका कोई क्रेडिटर्स था, आपने उसको चेक काट के दे दिया, तो चेक काट के दे दिया आपने, और उसने एक्चुअल में इस resulting a cash overdraft 10,000। The cheque was mailed on July 9 year 6। मैं इस लाइन को यहां पर मेंशन करता हूं थोड़ा सा आसान तरीके से समझाने के लिए कि आपके पास एक $30,000 का चेक था, आपने 29 जून को रिटर्न किया, लेकिन एक्चुअल में वो जुलाई में इनकैश हुआ। तो बताइए इसके कारण आपने आपका कैश बैलेंस क्या कर दिया होगा, कम कर दिया होगा कि नहीं कर दिया होगा? ये बात आप समझ गए कि नहीं समझ गए कि हाँ सर हमने कम कर दिया, लेकिन उस सामने वाले ने तो जुलाई में डाला और इसके कारण क्या हो गया, हमारा ओवरड्राफ्ट बन गया। देखो क्वेश्चन क्या लिख रहा है, जो क्वेश्चन मैंने आपको दिया है उसके कारण हमारा ओवरड्राफ्ट हो गया 10,000 से। तो अब हमें अगर करंट एसेट्स को कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले अगर हम कैलकुलेटर उठाएंगे यहां से में समझाने के लिए क्वेश्चन कि किस लेवल के टेक्निकल क्वेश्चन आपको फेस करने पड़ सकते हैं, डराने के लिए नहीं बोल रहा हूं बेटा, रियलिस्टिक होकर पढ़ना पड़ेगा ना, सीपीए करने जा रहे हो तो। अकाउंट रिसीवेबल 35, इन्वेंट्री 58, लिखते चलो सर, कुछ बात मैं आपको समझाना चाह रहा था इसीलिए 35,000 लिख दिया सर, एक सेकंड इसको बंद कर देते हैं, 35, 58 और 12, और सर 1 लाख भी यहां लिख लेते हैं। और सर कुछ बाकी एसेट साइड यही देखना है और कुछ तो नहीं है ना। हाँ, अब सारा गेम है इस 30,000 के कारण। ये 30,000 का हमने एक आउटफ्लो किया था, इसके कारण हमारा 10,000 का ओ, वो आ गया, ओवरड्राफ्ट आ गया, मतलब नेगेटिव आ गया। मैं यहां पर कितना बैलेंस लिखूं बेटा कैश का? अगर ये बात आप सोच पा रहे हो तो बहुत अच्छी है। यहां पर कितना बैलेंस लिखना चाहिए मुझे कैश का?
तो चलिए कुछ क्लास में अच्छे बच्चे बैठे हैं, बोले सर आपने थर्टी थाउजेंड का चेक काट के दे दिया जिसके कारण आपका नेगेटिव बैलेंस हो गया, जबकि एक्चुअली में यहां पर बैलेंस हमें ट्वेंटी थाउजेंड ही लिखना पड़ेगा। अब हम सबको जोड़ दें तो around two lakh twenty five thousand आता है, तो two lakh twenty five thousand is the correct answer. अब जब क्वेश्चन में सॉल्यूशन आप पढ़ने जाएंगे, अब देखो प्रॉब्लम क्या बात हुई कि ये कॉन्सेप्ट सर ये थर्टी थाउजेंड हमने चेक इशू कर दिया था, टेन थाउजेंड हमारा नेगेटिव हो गया था, नेट आपने ट्वेंटी थाउजेंड का यहाँ पे पॉजिटिव लिख लिया। क्या इस बात को किसी बुक में समझाया जाएगा क्या? हम्म, अब बात यहां पर आ जाती है। प्रॉब्लम स्टूडेंट को क्या होती है कि वो बेसिकली कई बार इतने लैक करते हैं कि उनको ये, अब वो आपने कभी बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बनाया होगा, ट्वेल्थ क्लास में सिखाया जाता है बैंक रिकंसिलेशन, सिखाते हैं ना ट्वेल्थ क्लास में ही है कि इलेवंथ में सिखा देते बैंक रिकंसिलेशन। मैं कॉमर्स नहीं पढ़ा हूं, मैं बीएससी रहा हूं ग्रेजुएशन तक, तो इलेवंथ में ही सिखा देते हैं सर। तो वहां पर साफ लिखा है कि हमने एक थर्टी थाउजेंड का चेक इशू कर दिया, इसके कारण हमारा नेगेटिव दस आ गया। अरे तो अगर हम नहीं इशू करते तो थर्टी और टेन का ट्वेंटी पॉजिटिव आता, तो टू लाख ट्वेंटी। तो आपको बड़े क्वेश्चन से घबराना नहीं है। अब इसके लिए कोई फॉर्मूला भी नहीं है और दुनिया का कोई टीचर ये बात आपको सीपीए में नहीं सिखा पाएगा कि ये थर्टी सर, अ, ओवर थर्टी का चेक इशू किया था और टेन थाउजेंड उसके कारण नेगेटिव होगा तो आपने लेस करके ट्वेंटी लिख दिया। इतनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको खुद को इंप्रूव करनी होगी। और कई बार स्टूडेंट मुझसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि सर हमको ये भी समझा दो, तो मैं हाथ के हाथ जोड़ लेता हूं, थोड़ा लेवल आपको लेकर आना पड़ेगा, अदरवाइज ऐसे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट आएंगे। तो इसके लिए हर क्वेश्चन, अब आप क्या करें सर हम तो थोड़े से वीक हैं, तो बेटा आपको इसलिए क्वेश्चन में यहाँ पे सॉल्यूशन में मेंशन है, देखो लिखा है the gold current assets include twenty thousand of cash, thirty thousand cheque mailed in the next period but permanently prematurely recorded minus ten. वो लोग भी उतना डिटेल में नहीं लिख सकते, आपको समझना पड़ेगा। इसीलिए मैं बोलता हूं कि आपको थोड़ी सी बेसिक अकाउंटिंग, बट मैं आपके लिए काम डेफिनेटली इसमें कर दूंगा। जब मैं आपसे डाउट पूछने का मौका देता हूं तो आप मुझे डाउट में जब इस प्रकार के क्वेश्चन भेजोगे और आप मुझसे पूछोगे कि सर ये माइनस, अ, टेन प्लस थर्टी मिला के ट्वेंटी थाउजेंड क्यों लिख दिया, देन आई विल एक्सप्लेन. लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन करना पड़ेगा और थोड़ा सा हार्डवर्क करना पड़ेगा, नीचे पढ़ना पड़ेगा। अब कई स्टूडेंट क्या करते हैं, मैं बता रहा हूं, नहीं बना, उठाया, इसकी फोटो खींची और वो हमारी काउंसलिंग टीम को व्हाट्सएप कर दिया। अब वो बेचारे क्या करें, वो और उसमें कम से कम ये तो मेंशन कर दो कि हमको ये डाउट है, हमको ये पॉइंट समझ में नहीं आया, explain this. So please avoid this kind of explanation. मतलब एक्सप्लेन करें तो उसको मुझे मेल कर दो तो डेफिनेटली आई विल रिजॉल्व। ऐसी चीजें भी आपके सामने आएंगी।
लेकिन आपको यह पता होना चाहिए कि बहुत सारे इलेवेंथ के ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट आपके कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग होने चाहिए, तभी आपको सीपीए के फार सब्जेक्ट में पास होने में आसानी होगी। अगर अगर आपके ये कॉन्सेप्ट वीक है तो आपको इसको स्ट्रांग करने के लिए थोड़ा बहुत पढ़ लेना चाहिए। इसीलिए मेरी बेसिक अकाउंटिंग की क्लासेस को भी आप क्या कर सकते हैं, मैं नहीं पढ़ाता हूं, हमारे सर हैं जो आपको डेबिट क्रेडिट भी पढ़ा देंगे अगर आपके वीक हैं तो हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करवा देते हैं। और एक एडवांस लेक्चर की मेरी क्लासेस होती है सुपर 75, उसको आप देखें, उसमें इन सारी चीजों को मैं कवर करता हूं। तो हम ये बात कर रहे थे सर कि ये क्वेश्चन था। इसी तरीके से अगर हम आगे बढ़ें कि लॉन्ग क्वेश्चन के साथ साथ जो मैं आपको बोल रहा था थ्योरी क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे। कहां चला गया यार वो? अब जैसे एक और क्वेश्चन आपके सामने, अब यहां पर अगेन आपसे पूछा जा रहा है करंट लायबिलिटी। तो ये क्वेश्चन तो अभी हम करंट लायबिलिटी की डेफिनेशन पढ़ेंगे तब करेंगे, लेकिन मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा था कि आप जब कभी भी बड़ा क्वेश्चन देखें तो स्टार्ट फ्रॉम द बॉटम, जिससे आप चीजों को आइडेंटिफाई कर सके। अच्छा, करंट लायबिलिटी कैलकुलेट तो अकाउंट्स पेबल आ सकता है, अनसिक्योर्ड लोन आएगा कि नहीं आएगा, तो अभी हम डेफिनेशन पढ़ेंगे, तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा था। अब एक और बड़ा क्वेश्चन मैंने यहां पे लिया है क्योंकि हमने रिटेन्ड अर्निंग को समझ लिया। अब एक स्टूडेंट जब आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे तो आपको कुछ चीजों की सावधानी रखनी पड़ेगी, वो मैं आपको आज के लेक्चर में यही बताना चाह रहा हूं। जब आप क्वेश्चन पढ़ते हैं तो दो तीन बातें हमेशा ध्यान रखें। एक तो बॉटम से पढ़ने की हमेशा कोशिश कीजिए, न्यूमेरिकल क्वेश्चन को रिटेन्ड अर्निंग के बारे में बात कर रहे हैं तो एक अच्छे स्टूडेंट की तरह आपको यह बात पता होनी चाहिए ना कि रिटेन्ड अर्निंग अगर हमें पढ़ना है तो उसमें cash, account receivable, prepaid, accounts payable, common stock, additional paid in capital, क्या इनकी जरूरत पड़ेगी? पड़ेगी क्या?
बताइए। अरे रिटेन अर्निंग का एसेट्स और लायबिलिटी से कोई लेना देना है क्या? कोई लेना देना है नहीं है? Sir retained earning profit and loss account के बारे में बात कर रहे हैं, इनकम स्टेटमेंट के बारे में बात कर रहे हैं। मैं एक सेकंड चार्जर लेके आ रहा हूं, है ना। तो एक बात ध्यान रखिए कि सबसे पहले छोटी-छोटी चीजों को पढ़ो, ये ट्रायल बैलेंस है। देखो एक स्टूडेंट ये भी गलती करते थे कि कुछ चीजों को इग्नोर कर देते कि देखो क्या लिखा, trial balance. Sir trial balance तो हमको पता ही नहीं क्या होता है, आपने बताया ही नहीं। ट्रायल बैलेंस इलेवेंथ क्लास में आप सीखते हो, तो ट्रायल बैलेंस की उम्मीद तो नहीं कर रहे कि सर ट्रायल बैलेंस भी बताएँ। तो ट्रायल बैलेंस आपको पता है कि उसमें सारी एसेट, सारी लायबिलिटी, सारी इनकम, सारे एक्सपेंडिचर आ जाते हैं। तो हमें तो हमारे काम की इंफॉर्मेशन ढूंढना है ना, तो हम हमको हमारे काम की इंफॉर्मेशन ढूंढना है क्वेश्चन में। तो एक तो रिटेन अर्निंग पूछी है और कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन दे दी है, तो एग्जाम में आपको फास्ट कैलकुलेशन करना पड़ेगा सर। तो ऐसा तो है नहीं कि gleim, becker, wiley इसके क्वेश्चन आते, बिल्कुल नहीं आते, ध्यान रखना। जो बुक रिव्यू प्रोवाइडर्स के क्वेश्चन कभी नहीं आएँगे, क्वेश्चन डिफरेंट ही आएँगे। तो जब बड़े क्वेश्चन आए तो आप अपने काम की इंफॉर्मेशन ढूंढो कि रिटेन अर्निंग क्वेश्चन ने क्या पूछा, रिटेन अर्निंग टोटल पूछा, टोटल। तो सर टोटल का क्या मतलब? अब ट्रायल बैलेंस में दो फिगर दिए हुए हैं, देखो ये एक रिटेन अर्निंग दी हुई है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ट्रायल बैलेंस के अंदर कौन से फिगर आते हैं, ओपनिंग आते हैं कि क्लोजिंग फिगर आते हैं। तो सर ये ट्रायल बैलेंस है, उसके बाहर कुछ दो आइटम्स लिखी हुई है, ये लास्ट ईयर की रिटेन अर्निंग होगी और आपको एक फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन एडजस्टमेंट उन्होंने कोई ऐसा फिगर दे दिया जब हमको सोचना पड़ेगा कि ये क्या नेट इनकम में आता है। बताइए ये कहां आता होगा? फॉरेन करेंसी का भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले एग्जांपल दिया है, थोड़ी देर पहले, थोड़ी देर पहले, it is a part of OCI. तो सर ये फिर नेट इनकम में नहीं आएगा तो इसको इग्नोर करना पड़ेगा। इस अब ये बचे रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस, तो करो बेटा 360 माइनस 260 कितना हो गया, सॉरी 260 नहीं 36 लाख माइनस 26 लाख। तो ये भी ध्यान रखना, ये जीरो में भी कई बार गलती हो जाएगी। तो एमसीक्यू करने की ट्रिक बता रहा हूं आपको मैं कि 36 लाख माइनस 26 लाख हो गया 10 लाख, प्लस रिटेन अर्निंग पड़ी थी पहले की 630। अब नीचे कुछ एडजस्टमेंट दिए हैं, नीचे कुछ एडजस्टमेंट दिए, एडजस्टमेंट नंबर 1 और adjustment number 2। During the year, estimated tax payment of 3 lakh were charged to prepaid taxes. They has not recorded in income tax expenses. There were no difference between financial statement in and income tax and they, their tax rate is 30%. क्या इसका कोई रिटेन अर्निंग से लेना देना है?
तो सर इसका रिटेन्ड अर्निंग से कुछ भी लेना देना नहीं है। फिर उन्होंने लिख दिया अकाउंट रिसीवेबल, बेटा इसका भी अकाउंट रिसीवेबल बैलेंस शीट की आइटम है, एसेट और लायबिलिटी, एसेट से रिलेटेड बात हो रही, इसका भी इनकम स्टेटमेंट में कोई लेना देना, तो दोनों ही इंफॉर्मेशन यूजलेस थी। तो सर इसका मतलब आंसर क्या हुआ, six lakh thirty plus ten lakh, sixteen lakh thirty, sorry कुछ प्लस माइनस मैंने गलत किया है, हाँ थर्टीन लाख थर्टी आएगा। अब आप देखो एक ये बात थी थ्री लाख, क्योंकि यहां पर क्या लिखा है, हाँ ये देखो, ये हमने कहां चार्ज कर दिए, प्रीपेड टैक्स पे चार्ज कर दिए। अब रिटेन्ड अर्निंग आफ्टर टैक्स आती है, हमने एक एक्सपेंसेस को प्रीपेड में डाल दिया, मतलब हमने इसको एसेट में डाल दिया, यहां डाल दिया। देखो ये प्रीपेड एक्सपेंडिचर आ रहा है ना यहां तीन लाख में। तो ये क्वेश्चन टेक्निकल था इसलिए मैंने इसको लिया है कि ये क्या लिख रहा है, during the year estimated tax payment three lakh charge to prepaid tax, लेकिन बेसिकली एक एक्सपेंडिचर है, तो आपने एक एक्सपेंडिचर को एसेट बना दिया, तो आप क्या करेंगे, इसकी करेक्ट एंट्री पास करेंगे तो अपनी रिटेन्ड अर्निंग को कम करेंगे, तो sixteen lakh thirty thousand minus करेंगे तो three lakh thirty thousand would be your correct answer. तो एक तरीके से यह भी था, लेकिन इसका आंसर उन्होंने क्या किया, आफ्टर टैक्स दे दिया, वो जो दिया ना थर्टी परसेंट करके, तो इसको दो तरीके से भी हम कर सकते थे। तो मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि बड़े क्वेश्चन बहुत रेयरली होंगे, एक दो होंगे, सारे नहीं है। जब भी आप करोगे ना तो एक दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आपको ऐसे मिल जाएंगे बड़े, तो उससे अपने को टेंशन नहीं लेना, उसमें घबराहट नहीं होना चाहिए कि सर क्या होता है कि स्टूडेंट है ना गलत अप्रोच से पढ़ते हैं। जैसे आपका गलत क्वेश्चन हो गया तो आप उसका पूरा जस्टिफिकेशन पढ़ो। अगर चार लाख प्रीपेड टैक्स होता तो क्या इंपैक्ट होता, ज्योति ने ये आंसर पूछा, तो फिर क्वेश्चन का सिनेरियो भी अलग हो जाता ना। चार लाख आपकी एसेट्स हैं तो आपको माइनस करना पड़ेगा उसमें से। तो व्हाट इफ सिचुएशन का आंसर इसमें अभी नहीं देंगे, लेकिन उसको भी माइनस करना पड़ता है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि लॉन्ग क्वेश्चन को सॉल्व करने की अप्रोच आपको पता होनी चाहिए। पहली बात, आपने क्या की टेक अवेज लिए, पहला कॉन्सेप्ट आपको यह सीखना पड़ेगा कि सर बॉटम से स्टार्ट करेंगे। तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताने जा रहा हूं यहां पे जो आपको ध्यान रखना है। एक तो आप डेट को बड़ा ध्यान से पढ़िए, ईयर वेरी इंपॉर्टेंट होता है। सिक्स्थ ईयर लिखा है, सेवंथ ईयर लिखा, जैसे अभी हम पीछे का क्वेश्चन कर रहे थे वो थर्टी जून लिखा था, सेवन जुलाई का, तो डेट और ईयर वेरी इंपॉर्टेंट है।
और सर आपको कई सारी ऐसी इंफॉर्मेशन देखने को मिलेंगी जिसका क्वेश्चन में कोई रिलेवेंस नहीं। हमारे उस क्वेश्चन में जिसमें हम अभी जाएँ, अगर मैं आपको एग्जांपल देके बताऊँ तो उस क्वेश्चन में बताइए इस क्वेश्चन में इस लाइन का क्या लेना देना है। इंक्लूड द अकाउंट रिसीवेबल, कोई लेना देना है? तो ऐसा नहीं कि हर आइटम का क्वेश्चन में जरूरत पड़े, ये भी आपको डे वन से प्रिपेयर करना है कि कई ऐसी इंफॉर्मेशन होगी जिसका क्वेश्चन में रिलेवेंस नहीं है। तो जब आप क्वेश्चन करें तो उनको छोड़ने की कोशिश ना करें, प्रैक्टिस करते समय सोचें कि ये इंफॉर्मेशन का यहां पे रिलेवेंस क्यों नहीं है। क्यों नहीं है सर रिलेवेंस? बिकॉज हम पूछ रहे थे इनकम स्टेटमेंट की और रिटेन्ड अर्निंग की, और ये बात किससे कर रहे हैं? Included account receivable five lakh fifty thousand due from customer, special term granted to the customer required payment of equal semi annual installment. आप बताइए इसका रिटेन्ड अर्निंग से क्या लेना देना कि मैं कस्टमर को से गुड्स खरीद रहा हूं, उसको पेमेंट कर रहा हूं इंस्टॉलमेंट में, there is no relevant for the retained earning. तो सर ऐसी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में आपको देखने को मिल जाएँगी जिसका कोई रिलेवेंस नहीं है, ये बात भी आपको ध्यान रखना। तो ऐसी इंफॉर्मेशन जिसका कोई रिलेवेंस नहीं है। चौथी बात, एक मेरे को लगता है एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए कॉन्फिडेंस लेवल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। डिसाइसिव होना पड़ेगा आपको कि आपको क्वेश्चन बनेगा। कई लोग क्या पूरा क्वेश्चन देख के फियर में आ जाते हैं, डर जाते हैं, अरे यार क्या होगा, उनका दिमाग काम करना बंद कर देता है। ये अप्रोच आपको बदलनी पड़ेगी, आपको फाइटिंग स्पिरिट शो करनी पड़ेगी। होल क्वेश्चन को आपने पढ़ना है दो बार प्रैक्टिस करते समय। अगर बड़ा क्वेश्चन है एटलीस्ट टू टाइम्स उसको रीडिंग कीजिए और उसके बाद कोशिश कीजिए बिना आंसर देखे, और आपको नहीं समझ में आया तो पूरा सॉल्यूशन को अच्छे से रीड कीजिए और देखिए कि कहां आप कॉन्सेप्चुअली लैक कर रहे थे। कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी मस्ट है सीपीए के फार को पास करने के लिए। तो सर नटशेल में आप कहना चाह रहे हैं हार्डवर्क तगड़ा करना पड़ेगा, तगड़े लेवल का, छोटा मोटा नहीं बेटा, तगड़े लेवल का। एक एक क्वेश्चन को करना पड़ेगा और उसके एक्सप्लेनेशन को पढ़ना ही पड़ेगा। बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं कि तुक्के में उनका आंसर सही हो जाता है। जैसे अगर मान के चलो ये आपका गेस वर्क में सही हो जाता, आप नीचे देखते ही नहीं और आगे बढ़ जाते। ऐसा काम नहीं करना है। gleim के जो भी आपको सॉफ्टवेयर दिया है उसके अंदर आप सारी चीजों को पढ़ें। अब सर क्या हमें सेल्फ नोट्स बनाने चाहिए? कि स्टूडेंट का क्वेश्चन है बेटा, सेल्फ नोट्स एज सच कोई बनाने की जरूरत नहीं है। मैंने आपके लिए एक काम और किया हुआ है, कुछ थ्योरी नोट्स जो मेरे ये तो आपको मिलेंगे, साथ में आपको फ्लैश कार्ड भी मिलेंगे। जैसे आप चाहेंगे तो मैंने हर चैप्टर वाइज आपका काम थोड़ा सा और आसान हो जाए इसके अंदर इसके अंदर फ्लैश कार्ड डाल दिए। जैसे इसके अंदर भी ये तो छोटा चैप्टर था, इसके अंदर पंद्रह है, किसी के अंदर पचास होंगे, किसी के अंदर सौ होंगे। तो छोटी छोटी information are deferred tax liability classified balance sheet current और नॉन करंट तो फ्लिप करके आपको पता चलना चाहिए कि ये क्या है, नॉन करंट। ऐसे फ्लैश कार्ड भी मैंने आपको क्या करने हैं, प्रोवाइड करने हैं, और ये आपको थ्योरी सेगमेंट को पास करने में हेल्प करेंगे। तो आपको एक कसम खाली नहीं आज आज अगर आप सीपीए बनना चाहते हैं ना, अस्सी परसेंट स्कोर आए बिना आगे नहीं। यही आपका स्टडी प्लान है सबसे पहला कि सर जैसे जैसे लेक्चर हो जाएँ, रीडिंग ऑफ बुक्स करेंगे और एमसीक्यू को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, और एमसीक्यू में अस्सी परसेंट स्कोर आएगा तो ही नेक्स्ट लेवल पर जंप करना है। अब थोड़ा सा सॉफ्टवेयर में कैसे परफॉर्मेंस होती है, क्या होती है, वो हम नेक्स्ट लेवल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज हमने ऑलमोस्ट शुरुआती दौर में थोड़ा सा डिस्कशन किया। तो जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम ये सारी चीजों को और डिटेल क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। सो, एक यूजफुल सेशन रहा होगा आप लोगों के लिए, आपको एटलीस्ट आइडिया लगा होगा कि sir what kind of study हमें करनी पड़ेगी। तो यहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी करना है, मास्टर क्लासेस करने से सीपीए नहीं बनेंगे। और आप ऐसा बिल्कुल मत सोच के चलना कि एक दो घंटे ऑफिस से आने के बाद आधा घंटा पढ़ लिया, एक घंटा पढ़ लिया और सीपीए बन जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। अगर ऐसा कोई टीचर बोल रहा है ना, कहीं बोल दें are you ready to become six month CPA, दो घंटे, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट स्टडी से टच वाले बन जाते हैं। हर नॉर्मल इंसान अगर दो घंटे डेली नहीं पढ़ेगा, अगले छह महीने में फार तो नहीं निकाल पाएंगे। डेली दो घंटे और वीक में सैटरडे संडे फोर फोर आवर्स, मतलब आठ और पांच दस बीस घंटे इन ए वीक आपको पढ़ना पड़ेगा डेडिकेशन के साथ में अगले एक साल तक, एक से डेढ़ साल, एक साल बारह महीने, चौदह महीने, पंद्रह महीने, इसका डबल कर सकते हो सर। वीक के पचास घंटे पढ़ सकते हैं। जैसे हरप्रीत सिंह हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट अभी दिख रहे हैं कि नहीं है क्लास में? हाँ हैं। अब सुबह पांच बजे उठ के छह घंटे पढ़ते हैं वो, तो ऐसे कैंडिडेट हो सकता है आठ महीने साल भर में पास हो जाएं। और वो ऑलरेडी चार्टर्ड अकाउंटेंट है, प्रैक्टिसिंग फर्म है। लेकिन हर कैंडिडेट जो सोचे कि मैं सुबह ग्यारह से शाम को सात बजे आके आधा घंटा बुक खोल लूंगा, तो आप देखिए मैंने आपको लाइव क्लास में ऑलमोस्ट दो घंटे होने वाले हैं, एक घंटा पचास मिनट समथिंग।
आपको एक कॉन्सेप्ट समझा, इक्विटी और कॉम्प्रिहेंसिव नेट इनकम, और उससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया। तो लेवल आपको भी क्या करना पड़ेगा, इसमें बहुत ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा। तो हमारा जो नेक्स्ट सेगमेंट होगा उसमें पूरी बैलेंस शीट कंप्लीट हो जाएगी, कैसे सिमुलेशंस करना है, क्या और सही अप्रोच है, क्योंकि शुरुआती दौर में टोन सेट होती है लाइव क्लास में कि कैसे आपको आने वाले समय में पढ़ना है। तो डेफिनेटली आप नेक्स्ट सेशन को भी ज्वाइन कीजिए, रेगुलर चलती रहेगी, क्योंकि शुरुआती दौर में आपको थोड़ा गाइड ज्यादा करूँगा, फिर उसके बाद हमें जब हमारा एक प्लेटफॉर्म सेट हो जाएगा तो हम सीधे क्या करेंगे, पढ़ाई को स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। आपको टेलीग्राम चैनल पे सारा शेड्यूल दिया हुआ है। ज्योति सिंह लिख रहे हैं सर लास्ट में, how difficult is audit without background, how many month it can take. Audit is जो है वो मुझे लगता है फार से सरल है, अगर आप में दो बातें, आप बहुत कंसंट्रेशन से क्वेश्चन पढ़ सकते हो। पहली बात Ankur, it is not cramming, तो जीरो है, जीरो करना ही नहीं है, ऑडिट में क्रैमिंग कर ही नहीं पाओगे। तो पहली बात ऑडिट को आपने क्या करना है, जब ऑडिट सब्जेक्ट के बारे में बात करें तो ऑडिट में क्रैमिंग नहीं करना, कंसंट्रेशन लेवल बहुत ज्यादा स्ट्रांग चाहिए ऑडिट के लिए। और दूसरी बात, आपके अंदर एक एनालिटिकल थिंकिंग की आप प्रैक्टिकल सिचुएशन को एनालिसिस कर सकते हो। वो आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट, वो जब हम उसका गाइडेंस देंगे आपको, जब ऑडिट की सेशन स्टार्ट होगा, definitely I will provide this कि कैसे पढ़ना। लेकिन संदीप बसंती लिख रहे can we give exam in three month with full time study seven to, हाँ अगर आप दस घंटे, आपने देखो चैट में लिखा sir seven to ten hour daily, तो ये लिखा है और करने दो, अगर ये कर सकते हो तो मेरा आंसर है कि yes, seven to ten hour daily. एक सीए फाइनल जैसे आप अगर मेरे, मेरे हिसाब से फिर आप सीए स्टूडेंट होगे अगर टेन आवर पढ़ने की बात कर रहे हो तो, अगर आप सेवन टू एट आवर पढ़ सकते हो डेली, डेफिनेटली फार को आप तीन महीने में पास कर सकते हो। अंकुर दस यूनिट आपकी हो गई है, अभी सिमुलेशंस का गाइडेंस के बाद आप लोगों को गाइड करेंगे, अभी जो नेक्स्ट टू नेक्स्ट क्लास होगी उसमें सिम्स के बारे में बात करेंगे, तब मैं आपको एक ऑथेंटिक आंसर दे पाऊँगा, तो वो सही आंसर होगा। और किसी के कोई क्वेश्चन? कीर्ति गुप्ता आप स्टडी प्लान के बारे में पूछ रहे थे ना बहुत, तो मैं थोड़ा सा एक बार अब पर्सनल डिस्कशन कर रहा हूँ, तो जरा वीडियो उसको ऑन ऑफ कर देता हूँ।